अभी हम लोग बात करेंगे projectile motion के बारे में। Projectile motion क्या होता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि it is a two dimensional motion. एक two dimensional motion होता है, एक प्लेनर motion होता है बेसिकली। और बड़ा कॉमन सा एग्जांपल है, जहाँ तक स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होती हैं वहाँ तक देखा जाए तो projectile motion is a very common kind of motion. इधर you say two dimensional motion और प्लेनर motion. देखिए क्या होता है, जब कभी हम किसी ऑब्जेक्ट को कुछ इनिशियल वेलोसिटी दें, ओके, यदि हम किसी ऑब्जेक्ट को कुछ इनिशियल वेलोसिटी दें और इनिशियल वेलोसिटी दें और वो सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी के अंडर मूव कर रही हो, when it is moving under the effect of gravity only. Gravity यानी जो अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है उसे हम ग्रेविटी बोला करते हैं, हम जानते हैं, ठीक है। So when an object is having certain initial velocity, अगर किसी ऑब्जेक्ट को कुछ इनिशियल वेलोसिटी दी जाए and it is moving under the effect of gravity solely, it is moving under the effect of gravity only, then motion of that object is known as projectile motion. उसे हम कौन सा motion कहते हैं? उसे हम बोला करते हैं projectile motion. जैसे बड़ा कॉमन सा उदाहरण के तौर पर बताता हूँ मैं आपको, हम जो क्रिकेट में बॉल को थ्रो करते हैं, जब हम क्रिकेट में बॉल को थ्रो करते हैं two dimensional motion में देख चुके हैं, ठीक है ना। तो जब हमने बॉल को थ्रो किया तो बॉल जो होती है बच्चों वो कुछ इस तरह के पाथ को फॉलो करती है, या फिर हमने मान लीजिए किसी फुटबॉल को किक मारी अगर मान लीजिए तो भी वो इस तरह का motion रहता है, ठीक है। सो ये जो motion होते हैं बच्चों ये projectile motion होते हैं, ये प्रक्षेप गति होती है। और बेसिकली अगर देखा जाए तो ये जो होता है ये वर्टिकल प्लेन में होता है, क्योंकि देखिए जब बॉल को आप फेंकते हैं तो बॉल ऐसे जाती है, है ना, बॉल ऐसे जाती है, तो ये कौन सा motion है, ये, ये, ये कौन सा प्लेन है, ये प्लेन, ये वर्टिकल प्लेन है। जैसे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है बोर्ड, आपकी कॉपी का जो प्लेन है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन है। अगर आप कॉपी को बिल्कुल खड़ी करके रख देंगे then you will find कि वो वर्टिकल हो गया। सो ये जो motion होता है, एक बात तो कंफर्म है कि भैया ये प्लेनर motion है, ये two dimensional motion है। और अगर कोई बॉडी को इनिशियल वेलोसिटी इंपार्ट कर दी जाए और वो केवल और केवल ग्रेविटी के फोर्स के अंदर मूव कर रही है, उस पर और कोई फोर्स नहीं लग रहा हो, एयर का फोर्स, या उसको ऐसा नहीं हो कि कोई फ्यूल से एनर्जी सप्लाई हो रही हो, है ना, उसको एक बार जो आपने इनिशियल वेलोसिटी दे दी उसके बाद में आपने उसको छोड़ दिया। देखिए आप जब बॉल को फेंकते हैं तो बॉल के साथ साथ तो आप नहीं जाते, बॉल तो खुद जाती है भाई, आपने एक बार इनिशियल वेलोसिटी उसको दे दी, आफ्टर बॉल बॉल जो है वो अपने आप जा रही है, ठीक है। सो यहाँ पर जो है बच्चों वो जो motion होता है, ऐसा motion को हम बोला करते हैं projectile motion, प्रक्षेप गति। और इसमें हम जो बेसिकली अभी जो पढ़ने वाले हैं बच्चों वो हम लोग पढ़ने वाले हैं projectile motion, जो सबसे कॉमन वाला होता है, जिसे हम ऑब्लिक projectile motion भी कहते हैं। इधर you say oblique projectile motion और you can say projectile motion at certain initial angle, जब आप उसको कुछ इनिशियल एंगल आप देते हैं, ठीक है। अभी हम देखते हैं तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये बात तो कंफर्म हो गई बच्चों की, ये जो motion है जब आपने किसी ऑब्जेक्ट को इनिशियल वेलोसिटी दी और वो सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटी के फोर्स के अंडर मूव कर रही है, ठीक है। ये देखिए आपने बॉल को थ्रो किया और बॉल जो है वो कुछ इस तरह से मूव कर रही है, ठीक है, आपने क्या करा यहाँ पर देखिए, किसी बॉल को आपने यहाँ से थ्रो किया, सपोज कीजिए you throw a ball, you are throwing a ball, आपने किसी बॉल को थ्रो किया, आपने किसी बॉल को फेंका, and let us assume that हमने बॉल को you velocity से थ्रो किया और हॉरिजॉन्टल के साथ में थीटा एंगल पर। हमने मान लिया कि हमने बॉल को you velocity से फेंका है, हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल पर फेंका है, तो बॉल यहाँ से यहाँ जब पहुँचेगी तो हमको तमाम तरह की क्वांटिटीज़ को डिटरमाइन करना होगा। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पर देखिए क्या करते हैं, हम हमें यहाँ पर निकालना है कि कितने टाइम में बॉल वहाँ पहुँच जाएगी और इसने मैक्सिमम कितनी हाइट चली, इसकी डिस्टेंस कितनी आई, इसके मोमेंटम में चेंज कितना आया, तमाम तरह की क्वांटिटीज़ हमको मालूम करनी है। ठीक है, तो हम एक काम करते हैं, देखिए हम पहले भी बात कर चुके हैं, जब कभी कोई ऑब्जेक्ट two dimensional motion करता है या इवन three dimensional motion भी करता है तो हमेशा बेहतर ये होता है कि उसके motion को दो म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में आप रिजॉल्व कर लीजिए। तो एक काम करते हैं, चलिए साहब हमने इसको एक्स एक्सिस मान लिया और इसे हमने वाई एक्सिस मान लिया। ठीक है, जो यूजुअल रेक्टेंगुलर कार्टेशियन सिस्टम होता है वही कुछ मैंने एज्यूम किया। Let us suppose कि ये वाली जो डायरेक्शन है वो एक्स एक्सिस है, ये जो डायरेक्शन है वो वाई एक्सिस है। ठीक है, अब आपने क्या कर दिया, इसको you velocity दी। अब क्या होगा इस केस में, देखिए जो आपने वेलोसिटी you दी, अब एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में जो वेलोसिटी आएगी वो क्या आएगी बच्चों, u cos theta. X axis की डायरेक्शन में जो वेलोसिटी आएगी वो आएगी u cos theta, और जहां तक वाई एक्सिस की डायरेक्शन की वेलोसिटी है तो वो कितनी आएगी, u sin theta. गौर कीजिएगा, देखिए हम कभी भी कभी कोई motion जो कि two dimensional motion है या फिर प्लेनर motion है, तो हम क्या करते हैं उसके motion को दो म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में तोड़ लेते हैं और हम दो जो इक्वेशन ऑफ motion होंगी वो भी उसी के अकॉर्डिंग लगाएंगे। अभी जैसे जैसे हम पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपको पिक्चर क्लियर होती जाएगी। अभी हम ऐसा projectile motion देख रहे हैं जिसको हमने किसी पर्टिकुलर एंगल पर फेंका था। ठीक है, इसे ऑब्लिक projectile motion भी कहा जाता है या बोला जाता है कि projectile projected at certain initial angle. Okay, तो देखिए आपने क्या करा, इसे एक्स एक्सिस मान लिया, this is the positive direction of x axis and this is the positive direction of y axis. अभी आपने you velocity इधर दी तो ये वाली वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, that will become u cos theta, और जो वाई एक्सिस की डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी बच्चों वो होगी u sin theta. और अब बारी आती है ए एक्स की, तो देखिए ए एक्स कितना होगा, ए एक्स यानी कि एक्सीलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस, तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में जो एक्सीलरेशन होगा, एक्स अक्ष की दिशा में जो त्वरण होगा वो कितना होगा बच्चों, जीरो होगा। ध्यान दीजिएगा, एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो होगा। क्यों होगा, देखिए जब आपने बॉल को फेंका तो बॉल जो है सिर्फ उस पर एक ही फोर्स लग रहा है। हमने बोला it is under the gravitational force alone, केवल और केवल ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है और कोई फोर्स नहीं लग रहा है। और चूंकि और कोई फोर्स नहीं लग रहा है, और वो जो फोर्स लगता है जो ग्रेविटी का फोर्स होता है वो आप जानते हैं it always acts vertical downwards. भाई जो ग्रेविटी का फोर्स होता है वो हमेशा नीचे की तरफ लगता है, it always acts vertical downward, वो हमेशा नीचे लगता है, वो कभी और कहीं डायरेक्शन में नहीं लगता। बॉडी कैसी भी हो, बॉडी ऐसी जा रही हो, ऐसी जा रही हो, ऐसी जा रही हो, कैसे भी जाए, ग्रेविटी का फोर्स तो हमेशा वर्टिकल डाउनवर्ड लगता है।
ठीक है बच्चों, तो अभी क्या करा आपने, आपने ए एक्स को जहां कितना मान लिया, जीरो मान लिया, और जो मान क्यों लिया भैया, देखिए है वो क्यों है, क्योंकि जब बॉल एयर में आई, जब आप अपने बॉल को रिलीज कर दिया तो आफ्टरवर्ड बॉल पर एक ही फोर्स लग रहा है जो कि वर्टिकल लग रहा है, हॉरिजॉन्टली कोई फोर्स नहीं लग रहा। आप बोलो सर हमने उसको ऊपर फोर्स लगाया ना, हमने उसको फोर्स लगाकर बॉल को थ्रो किया, लेकिन हमने जो फोर्स लगाया बच्चों, it has imparted some initial velocity to it. हमने जो फोर्स लगाया उससे उसको इनिशियल वेलोसिटी मिली है। ऐसा तो नहीं है कि हमने जब फोर्स लगाया तो हम उसके साथ साथ जा रहे हैं, क्या हम उसके साथ साथ जा रहे हैं? बिल्कुल नहीं जा रहे हैं। हमने बोला कि हम उसके ऊपर कोई फ्यूल वगैरह सप्लाई नहीं कर रहे हैं कि हम उसको कोई फ्यूल दे रहे हैं। जैसे रॉकेट वाला motion जो हो गया कि आपने रॉकेट वगैरह को भेजा मान लीजिए कहीं पर, तो हो सकता है आपने उसमें कुछ फ्यूल सप्लाई किया हो, कुछ इलेक्ट्रिसिटी आपने सप्लाई करी हो, तो वो जरूरी नहीं है कि वो projectile motion हो, not necessary. लेकिन अभी आप देखिए जब आपने बॉल एयर में आ गई तो बॉल पर सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है बच्चों, वो है ग्रेविटी का, और कोई फोर्स नहीं लग रहा। और अगर वो ग्रेविटी का फोर्स है और वो डाउनवर्ड लग रहा है, और हम ये पहले ही जानते हैं कि वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस की भयंकर वाली दुश्मनी होती है, इनकी भयंकर वाली दुश्मनी होती है। एक्स एक्सिस के अलॉन्ग क्या हो रहा है उससे वाई एक्सिस को कोई फर्क नहीं पड़ता, और वाई एक्सिस के अलॉन्ग क्या हो रहा है उससे एक्स एक्सिस को कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई भी दो म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शन जो होती है बच्चों, वो एक दूसरे से पूर्णतः स्वतंत्र, इंडिपेंडेंट, एक दूसरे से बिल्कुल अनअफेक्टेड, अनइन्फ्लुएंस्ड रहती हैं। सो जब बॉल एयर में आई, when ball comes into the air, it is under the gravitational force only which is acting vertically downward, जो कि डाउनवर्ड लग रहा है। तो ए एक्स के अब जब राइट हैंड डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, और न्यूटन का सेकंड आप लोग छो-, छोटी क्लास में पढ़ चुके हैं, फोर्स इक्वल्स टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। अरे अगर भाई एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है तो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना, जीरो, ठीक है। और जहां तक वाई एक्सिस के एक्सेलरेशन का सवाल है बच्चों, तो वाई एक्सिस का जो एक्सेलरेशन होगा वो होगा कितना, जी। अच्छा एक काम करते हैं हम लोग, हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पर हम जो वाई एक्सिस का डायरेक्शन है हम उसको नीचे मान लेते हैं, नीचे की तरफ मान लेते हैं, या फिर चलिए सॉरी एक काम करते हैं उसे ऊपर की तरफ ही ले लेते हैं, सॉरी उसे हम ऊपर ही ले लेते हैं। यहाँ पर मैंने इसको एक्स एक्सिस ले लिया और ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस और ये पॉजिटिव वाई एक्सिस ऊपर ही रखते हैं इसको, ठीक है। चलिए तो अभी क्या होगा, देखिए जो आपने जब बॉल को फेंका तो बॉल पर जो वाई एक्सिस की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन लगेगा वो लगेगा जी, एक बात तो कंफर्म है, और वो लगेगा नीचे की तरफ, और चूंकि वो नीचे की तरफ लगेगा और चूंकि मैंने ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया है इसलिए वाई एक्सिस का एक्सेलरेशन नेगेटिव, ठीक है। सो मैं एक बार फिर समझा देता हूं, देखिए you x कितना, u cos theta, u y कितना, u sine theta, a x कितना, जीरो, एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, और वाई एक्सिस के डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना है बच्चों, माइनस जी, ठीक है। सो ये चार पैरामीटर्स है जिनको हमको समझना जरूरी है। मैं एक बार फिर बोल देता हूं, I have thrown a ball initially at angle theta with the horizontal, okay, and initial velocity उसको मैंने यू दी। तो अब अगर मैं यू को बच्चों इधर रिजॉल्व करूंगा तो ये कंपोनेंट आएगा उसका you x, और ये वाला जो कंपोनेंट आएगा वो आएगा उसका वो यू वाई, और एक्स वाला कंपोनेंट कितना होगा, obviously u cos theta, y वाला कंपोनेंट कितना होगा, नेचुरली u sin theta.
और बॉल जब एयर में आई, आप एयर में तो बॉल आ रही है, लेकिन हम पहले भी बात कर चुके हैं एयर में बॉल आई है लेकिन एयर कोई फोर्स नहीं लगा रही है। हमने बोला है कि बॉल पर सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है, वो ग्रेविटेशन का। और जब एयर का कोई फोर्स नहीं लग रहा तो एयर का एक्सेलरेशन, मतलब जब बॉल पर केवल एक ही फोर्स लग रहा है ग्रेविटी का, और वो नीचे की तरफ लगता है, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन भी नहीं होगा। भाई force equals to mass into acceleration, और फोर्स जीरो तो एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, ठीक है। तो ये हो गया। और जहां तक वाई एक्सिस के डायरेक्शन के एक्सेलरेशन का सवाल है बच्चों, तो वाई एक्सिस के डायरेक्शन का एक्सेलरेशन कितना होगा, माइनस जी, ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हमें अलग-अलग जो पैरामीटर्स है वो डिटरमाइन करना है। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, सपोज कीजिए बॉल यहाँ पर, ये ओरिजिन था, ये बॉल का ओरिजिन था और बॉल कहीं यहाँ पहुंची, ठीक है, बॉल कहीं यहाँ पहुंची और ये जो उसकी डिस्टेंस आई, सपोज कर लीजिए ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग उसकी जो डिस्टेंस आई वो कितनी आ गई, एक्स आ गई, और ये जो डिस्टेंस आ गई ये कितनी आ गई, वाई आ गई। मतलब सपोज कीजिए ये जो इनिशियल पॉइंट था इसको हमने नाम दे दिया ए, और ये जो पॉइंट है जब बॉल किसी, इमेजिन बॉल किसी हाइपोथेटिकल पॉइंट पी पर पहुंची जिसके कोऑर्डिनेट्स है एक्स वाई, मतलब उस पॉइंट की एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्टेंस है बच्चों वो एक्स है और वाई एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्टेंस है वो वाई है। Its distance along x axis is x, its distance along y axis is y, ठीक है। सो ये आपके पास में आया। तो अब यहाँ पर देखिए, अब हम यहाँ पर लगाते हैं equation of motion s equals to u into t plus one by two a into t square. ये हमारे पास में इक्वेशन ऑफ motion है। Equation of motion, second equation of motion, very popularly known equation, s equals to u t plus half a t square, where s is the displacement, where s is the displacement, u is the initial velocity, t is the time and a is acceleration. अब जब बॉल P पर पहुंची बच्चों तो उसने x axis के अलॉन्ग चला x, और देखिए जैसे ये थी, आपको क्या करना है, जब भी कभी, जब भी कभी कोई बॉडी टू डायमेंशन में चलती है तो it's better recommended, it is always advisable that you break its motion into two mutual perpendicular directions. आप उसको दो म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तोड़ लीजिए। देखिए ओके, ये इनिशियल पॉइंट था ए, मैं एक काम करता हूँ इसको और जनरलाइज वे में काम कर लेता हूँ, मैं इनिशियल पॉइंट को ए नहीं ओ नाम दे देता हूँ। ओ के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, जीरो जीरो। जो भी हम स्टडी करेंगे वो इसके रिस्पेक्ट में स्टडी करेंगे। अब बॉल किसी रैंडम पॉइंट पी पर पहुंची जबकि उसका एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट एक्स था, वाई एक्सिस के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट वाई था। अभी ये वाली इक्वेशन आपने लगाई s equals to U T plus half A T square. अब ये जब s क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, तो अलोंग एक्स एक्सिस जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो x होगा, अलोंग एक्स एक्सिस जो वेलोसिटी होगी इनिशियल वो you x होगी, और अलोंग एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन होगा बच्चों वो ए एक्स होगा। तो ये आपके पास में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जो you x होगा वो you x कितना है, यहाँ पर you x की वैल्यू जो है बच्चों वो कितनी है, you cos theta.
You x की वैल्यू कितनी है, you cos theta, और इनटू कितना, time t plus one by two, और ए एक्स कितना, ए एक्स जो है बच्चों एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना है, जीरो इंटू टी स्क्वायर। ठीक है, देखिए क्या हुआ, you x की वैल्यू कितनी थी, you cos theta थी, इंटू टी था, प्लस हाफ ए एक्स कितना, zero into t square. So this will turn into u cos theta into t. ठीक है, सो ये आपके पास में x आ गया। X is the displacement along x axis, it is the displacement along x axis जिसकी वैल्यू ये आ गई। ठीक है, ये आपके पास में x axis के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन आ गई। अब एक काम और भी कर सकते हैं कि जब उसने x axis के अलॉन्ग x चल लिया तो उसमें उसको टाइम कितना लगा। If I want to calculate that time, तो टाइम क्या आएगा, टाइम आएगा बच्चों x upon u cos theta. ये आ गया time. In how much time the ball will come from O to B, O to P, कितने समय में बॉल जो है बच्चों वो O से P तक आ जाएगी, ये वो टाइम आ गया। टाइम कितना आ गया, x upon u cos theta, ये वो टाइम आ गया। ठीक है, अब बॉल y axis के अलॉन्ग कितना चली वो हम निकालते हैं। तो y axis के अलॉन्ग कितना चली बच्चों, y axis के अलॉन्ग जो चली है वो y इक्वल्स टू कितना, y इक्वल्स टू होगा u y t plus half a y into t square. ठीक है, y equals to कितना, u y t plus half a y t square. अभी u y कितना, देखिए u y की वैल्यू आप देखें भाई, देखिए s displacement था specifically along the axis y axis, वो हो गया y, along the axis y axis initial velocity u y, और टाइम तो भैया किसी एक्सिस के अलोंग वाली बात होती नहीं है, है ना, टाइम तो टाइम है अल्टीमेटली, और y axis की डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है वो है ए वाई, है ना। अब यहाँ पर देखिए वह यू वाई की वैल्यू आप देख चुके हैं वो कितनी थी, u sine theta, correct, into कितना time t plus half a y कितना माइनस जी, ए वाई की वैल्यू माइनस जी, है ना, और ये कितना t square. So this is displacement along y axis. ये जो है बच्चों ये हो गई वाई एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की equation. If somebody is asking you what is the displacement along x axis, अगर डिस्प्लेसमेंट अलॉन्ग एक्स एक्सिस निकालने को बोला जाए आफ्टर टाइम टी तो वो ये होगा, अगर डिस्प्लेसमेंट अलॉन्ग वाई एक्सिस निकालने को बोला जाए तो वो ये होगा। अगर मुझसे नेट डिस्प्लेसमेंट बोला जाए बच्चों तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, देखिए जब पार्टिकल पी पर पहुंचा तो उसका एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट एक्स था और वाई एक्सिस के अलॉन्ग उसका डिस्प्लेसमेंट वाई था, तो ये हो जाएगा x I cap plus y J cap. उसका एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो होगा x I cap plus y J cap, but total displacement vector form में। आप जानते हैं अगर किसी पॉइंट का कोऑर्डिनेट, अगर किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स वाई जेड, तो उसका पोजीशन वेक्टर क्या होता है, x I cap, I cap is the unit vector along x axis, है ना, वाई, जे कैप प्लस में जे कैप क्या unit vector along y axis and Z k cap, तीनों का समेशन करते हैं where k cap is the unit vector along positive direction of Z axis. तो ये आपके पास में आया, तो ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ गया, आर वेक्टर आ गया, पार्टिकल ओ पर था और पार्टिकल फाइनली पी पर पहुंचा। Initially the particle was at O, finally it reaches to P. So position अगर देखा जाए तो जो उसका जो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आया, ओपी वेक्टर जो आया, वो कुछ इतना आ जाएगा। यहाँ पर आप चाहें तो एक्स और वाई की वैल्यूज रख दीजिए, चलिए मैं रख देता हूँ। सो ये एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है बच्चों u cos theta into t और ये आई कैप, और जहाँ तक वाई का सवाल है सो वो है बच्चों कितना, u sine theta into t minus one by two g t square into j cap. So this has given you displacement vector. ये आपके पास में डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ गया, ठीक है। और अगर कोई एग्जैक्टली मुझसे अगर केवल इस डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड पूछे, अगर मुझसे यहाँ पर बोला है क्या वेक्टर फॉर्म में, तो वेक्टर फॉर्म में जो आया बच्चों वो कुछ इतना आया। और यदि हम इसका मैग्नीट्यूड बोलें, इसका परिमाण बोलें, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, मैग्नीट्यूड तो आप देखिए पाइथागोरस थ्योरम से भी आप निकाल सकते हैं। एज सच तो किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड वैसे भी आप जानते हैं कि अगर कोई vector x i cap plus y j cap plus z k cap होता है तो उसका मैग्नीट्यूड हम जानते हैं। मैग्नीट्यूड क्या होता है, मैग्नीट्यूड होता है x square plus y square plus z square, बशर्ते वो क्या वेक्टर है, x i cap plus y j cap plus z k cap, ये आप जानते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। और यहाँ तो आप पाइथागोरस थ्योरम से भी काम कर सकते हैं कि पार्टिकल ओ पर था, फाइनली पी पर पहुंचा, तो देखिए उसने एक्स एक्सिस के अलॉन्ग एक्स चला, वाई के अलॉन्ग वाई चला, तो नेट डिस्प्लेसमेंट जो आया वो यहाँ पर आप देख सकते हैं under the root of x square plus y square. So this will give you the desired displacement. Okay, ये आपके पास में डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। If If, if you are interested in determining displacement only along x-axis, then you will say this. If somebody is asking you the displacement along y-axis only, then you will say something like this, and net displacement can be given in vector form, इस तरह से आएगा, और अगर स्केलर फॉर्म में बोला जाए, मैग्नीट्यूड वाइज बोला जाए, तो वो ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास में आ गया। अब एक काम करते हैं साहब, अब मुझसे पूछा है, मुझसे पूछा है यहाँ पर क्या, हाँ, जो है, चलिए हमने एक्स एक्सिस के अलॉन्ग देखा कितने टाइम में पार्टिकल यहाँ से यहाँ पहुंचा, तो वो टाइम आपने निकाला। अब एक काम कर सकते हैं, ये टाइम की वैल्यू अगर मैं यहाँ रख दूं बच्चों, इस टाइम की वैल्यू अगर मैं इस इक्वेशन में रख दूं, ये इक्वेशन क्या है, y equals to u sine theta, y equals to u sine theta, और जहां तक t का सवाल है तो वो है x upon u cos theta, ठीक है। देखिए ये है u sin theta, और जहां तक t का सवाल है वो है x upon u cos theta minus one by two g into t, कितना t होगा बच्चों, x upon u cos theta का होल स्क्वायर, ठीक है। ये कितना आ गया u sin theta, और t की वैल्यू जरा देखी जाए तो वो होगी x upon u cos theta minus one by two g, और t का जहाँ तक सवाल है बच्चों वो है x upon u cos theta. So देखिए क्या होगा, यहाँ पर यदि हम देखें तो u से u क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल हो जाएगा, और साइन अपॉन कॉस की वैल्यू आप जानते होते हैं टेन थीटा, है ना।
जो है आपके पास में क्या आ गया, ये हो गया x into sine upon cos हो गया टेन थीटा। और रही बात इसकी, तो ये देखिए ये क्या हो रहा है, this is minus g x square upon two u square cos square theta. So ये आपके पास में क्या आ गया, this is relation between x coordinate and y coordinate. कभी किसी भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में देखिए, हम एक बात अच्छी तरह से जानते हैं कि जो मैकेनिक्स है, आप कितने भी फार्मूला डिराइव कर लीजिए, आप जब तक इन पर प्रॉब्लम्स नहीं करेंगे, जब तक आप इन पर न्यूमेरिकल्स नहीं करेंगे, तब तक वो एक कॉन्फिडेंस डेवलप नहीं होता कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जब हम न्यूमेरिकल्स करते हैं, जब हम प्रॉब्लम्स करते हैं, तो फिर बिल्कुल हमारे आंखों के सामने आ जाती है पूरी पिक्चर की एग्जैक्टली हुआ क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम जब न्यूमेरिकल्स करेंगे तो हमको क्लियर होगा। लेकिन अगर सपोज कीजिए कि अगर आपको किसी टाइम के बाद में डिस्प्लेसमेंट पूछ लिया जाए कि आफ्टर मैंने बॉल को थ्रो किया भैया फला वेलोसिटी से फला एंगल पर और पाँच सेकंड बाद डिस्प्लेसमेंट बताइए, तो आप कैसे करेंगे? आप करेंगे कि साहब जब जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो ऐसे निकाल देंगे, वाई कोऑर्डिनेट आप ऐसे निकाल देंगे, फिर नेट डिस्प्लेसमेंट वेक्टर फॉर्म में ऐसे और स्केलर फॉर्म में मैग्नीट्यूड फॉर्म में ऐसे निकाल देंगे। लेकिन अगर मान लीजिए अगर बॉल, अगर आपसे ऐसा कहा जाए कि मैंने बॉल को थ्रो किया इतनी वेलोसिटी से इतने एंगल पर, जो वैल्यूज आपको दे रखी हैं, और आपसे बोल दिया जाए कि जब बॉल आपसे दस मीटर दूरी पर पहुंचती है, सुनिएगा, जब बॉल आपसे दस मीटर की दूरी पर पहुंचती है तो उसका वाई के लॉन्ग डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। When ball reaches to ten metre distance from you, जिस आपने बॉल को फेंका था जब वो टेन मीटर के डिस्टेंस पर पहुंची तो जो है उसकी हाइट कितनी है ज़मीन से। सो ये वो आपके पास में रिलेशन आ रहा है, ठीक है ना। क्योंकि आप देखिए जैसे जैसे बॉल की डिस्टेंस आपसे चेंज होगी, जैसे जैसे बॉल की आपसे डिस्टेंस चेंज होगी, वैसे वैसे उसकी वाई के लॉन्ग डिस्टेंस भी चेंज होगी। कभी उसकी डिस्टेंस बढ़ेगी तो कभी उसकी डिस्टेंस घटेगी, करेक्ट। कभी उसकी डिस्टेंस बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, एक मैक्सिमम आएगी फिर कम होगी। सो अगर ऐसे केसेस में बनता है तो देखिए यहाँ पर आप देखिए क्या हुआ, यू से you cancel हो गया, x tan theta minus g x square upon two, फिर ये यू का स्क्वायर हो जाएगा, कॉस स्क्वायर हो जाएगा ये। और ये जो एक्स और वाई के बीच में जो आपने रिलेशन एस्टेब्लिश किया बच्चों, कोई भी, कोई भी motion हो ध्यान दीजिए उसके जितने कोऑर्डिनेट्स होते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट, अभी तो हम बहुत सिंपल केस पढ़ रहे हैं टू डायमेंशन, अगर हम थ्री डायमेंशनल में भी बोला जाए तो हम जब उसके जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं उनमें रिलेशन जो एस्टेब्लिश करते हैं बच्चों, उससे आप कहते होते हैं इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। उससे आप क्या कहते हैं, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। ट्रेजेक्टरी एक तरह से अगर देखा जाए तो ए, हाँ, ट्रेजेक्टरी का मतलब होता है पाथ, ठीक है। अब ट्रेजेक्टरी का मतलब यहाँ पर होता है बेसिकली पाथ। तो ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी आई है, ये पथ की समीकरण आई है कि किस तरह का ट्रेजेक्टरी रहेगा, ठीक है। और ये ध्यान दीजिए, ये जो इक्वेशन है हो, अगर आप इलेवंथ क्लास के बिल्कुल बिगिनर हैं अभी, अगर आपने ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ा है, ठीक है, सो आप को जानकारी के लिए बताऊं, ये जो इक्वेशन होती है बच्चों, this is the equation of a parabola.
ये किसकी इक्वेशन होती है? ये पैराबोला की इक्वेशन होती है। This is very much similar to that of equation of a parabola. ये एक परवलय, हिंदी में परवलय कहा जाता है, ये एक पैराबोलिका की इक्वेशन है। और इसका तात्पर्य ये हो जाता है बच्चों कि ये जो पाथ आपको दिखाई दे रहा है, ये जो पाथ आपको दिखाई दे रहा है, इट इज पैराबोलिकल। ये ध्यान दीजिए, ये जो पाथ होता है ये पैराबोलिकल होता है, ये परवलयाकार पथ माना जाता है हिंदी भाषा में, अगर हमारी मातृभाषा में कहा जाए तो बच्चों ये पैराबोलिकल पाथ होता है। कई लोग समझते हैं कि जब हमने बॉल को थ्रो किया, जब मैंने बॉल को ऐसे थ्रो किया तो जो बॉल का जो पाथ होगा वो सेमी सर्कल होगा। बच्चों ये सेमी सर्कल एक अलग बात होती है, it is not a semi circle because it looks like a semi circle. कुछ हद तक ये मुझे सेमी सर्कल दिखता है तो मुझे ऐसा लगता है कि अरे यार जब हमने बॉल को फेंका तो वो सेमी सर्कल होगा। हो सकता है क्वेश्चन बन भी जाए स्कूल लेवल पर, एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लेवल पर भी, वो सिंपल सा question. So many people will can say that it is semi circle, but undoubtedly बच्चों it is not a semi circle because you see this is the relation which is, uh, representing the equation of a parabola. So I can conclude that this motion is parabolical motion. Okay, so ये हमारे पास में आया। देखिए तो हमने यहाँ पर x और y कोऑर्डिनेट में रिलेशन को एस्टेब्लिश किया, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, मैं आगे बढ़ता हूँ और देखें हम यहाँ पर देखिए, मैं बहुत एक फिर आपको बार-बार एक बात बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है मैंने, आ, काफ़ी लंबा अरसा इस फील्ड में बिताया है, थोड़ा सा जो कंफ्यूजन आता है वो यहीं जाकर आता है। आप देखिए आपने इनिशियल वेलोसिटी में आपको एक बार फिर से डिराइव करके बता देता हूं, मैं इन चीज़ों को मिटाता हूं और एक बार फिर से समझा देता हूं। हो सकता है कि कई लोगों को यहाँ पर दिक्कत आती है थोड़ी सी, और उस दिक्कत को सुलझाने के लिए हमने क्या करा साहब, यहाँ पर बॉल को थ्रो किया। I throw a ball initially at angle theta, मैंने you velocity से थीटा एंगल पे बॉल को थ्रो किया, ठीक है। अब चूंकि देखिए it is not a one dimensional motion, one dimensional motion के बारे में हम लोग बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। कोई बॉडी ऐसी जा रही है, एक लाइन में जा रही है, एक लाइन में जा रही है, या आपने किसी बॉडी को वर्टिकली ऊपर फेंका या वर्टिकली नीचे फेंका, ये सारे motion जो होते हैं वन dimensional motion थे, they were very simple kind of motion. अब ये उन दोनों, ये क्या एक्चुअली कंपोजिशन है, दो डायरेक्शन के motion को हमने जब कंपोजिट कर दिया, two dimensional motion बना दिया, तो ऐसे motion को हम बोला करते हैं बच्चों प्लेनर motion या फिर two dimensional motion, ठीक है। तो अभी देखिए आपने इनिशियल वेलोसिटी u दी एंगल थीटा पर, तो क्या होगा बच्चों अगर मैं इस वेलोसिटी को इधर रिजॉल्व करूंगा, हम जानते हैं हम जब रिजॉल्यूशन करते हैं तो जिसके साथ में एंगल बनता है उसको लिखते हैं कॉस, और जिसके साथ में एंगल नहीं बनता उसको लिखते हैं साइन। सो देखिए दिस इज द, ये आपने क्या कर दिया, इसको आपने positive direction of X axis मान लिया, इसको positive direction of Y axis मान लिया। आप किसी को भी कुछ मान सकते हो, ये तो आप जानते हो पहले से, आप चाहो ऊपर वाले को पॉजिटिव मान लो, नीचे वाले को पॉजिटिव मान लो, doesn't matter at all. So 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 U velocity दी तो ये हो जाएगा you cos theta, ये हो जाएगा u sine theta. Okay, so u x जो है बच्चों वो you cos theta है, मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, और यू वाई जो है वो you sine theta है। ओके, अब जब बॉल एयर में आई बच्चों, जब बॉल को आपने छोड़ दिया एयर में, मतलब जब आपके हाथ से फ्री हो गई, जिस बॉडी ने उसको इनिशियल वेलोसिटी इंपार्ट करी थी। जब देखिए ये बॉडी साथ साथ में नहीं जा रही है, ये हाथ साथ साथ में नहीं जा रहा है, हाथ का काम क्या था, उसको प्रारंभिक वेग देना। It has to impart the initial speed और वेलोसिटी, केवल उतना सा काम करना, बाकी कोई काम नहीं होना। तो अब जब भी देखिए जब बॉल एयर में आएगी तो बॉल पर सिर्फ एक फोर्स लगेगा, वो होगा ग्रेविटी का, और ग्रेविटी का फोर्स आप जानते हैं हमेशा mg होता है, और ग्रेविटी के कारण जो एक्सेलरेशन आएगा वो कितना आएगा बच्चों, ग्रेविटी के कारण एक्सेलरेशन आएगा g, ग्रेविटी के कारण जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा g। एक बात ठीक है, ये लीजिए साहब, ग्रेविटी के कारण जो एक्सेलरेशन आएगा वो आएगा जी। क्यों आएगा? क्योंकि वो नीचे की तरफ लग रहा है। Gravitation acceleration one dimension motion में भी हम लोग देख चुके हैं। और जब बॉल एयर में आई बच्चों तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है, there is no force along X axis. और जब एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं है तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो होगा। क्यों? क्योंकि जो फोर्स ही नहीं है, जब फोर्स नहीं है भैया F equals to mass into acceleration, और F equals to mass into acceleration अगर फोर्स जीरो तो लाजमी है बच्चों एक्सेलरेशन भी जीरो हो जाएगा। तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, केवल वाई एक्सिस की डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है। ठीक है, अब आपने क्या करना था, बॉल शुरू में ओ पर थी, इसको मैंने इसके कोऑर्डिनेट जीरो जीरो मान लिए, बॉल किसी मूवमेंट पर पी पर पहुँची जिसके कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई हैं, मतलब उसकी जो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्टेंस थी वो तुमने ली एक्स, और वाई एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्टेंस थी वो तुमने ली वाई। सो अकॉर्डिंगली तुम्हारे पास में जो है S equals to U T plus half A T square से आपने एक्स कोऑर्डिनेट निकाला, आपने फिर वाई कोऑर्डिनेट निकाला, और फिर आपने आर वेक्टर इक्वल्स टू कितना X I cap plus Y J cap, X की वैल्यू रखी, वाई की वैल्यू रखी, और इस तरीके से नेट डिस्प्लेसमेंट आ गया। और कितने टाइम में बॉल यहाँ से यहाँ पहुँची, जितने टाइम में ऑब्वियसली उसने एक्स के अलॉन्ग एक्स चला है उतने टाइम में उसने वाई के अलॉन्ग वाई चला है। ठीक है, जितना टाइम में उसने एक्स के अलॉन्ग एक्स चला उतना टाइम में उसने वाई के अलॉन्ग वाई चला है। और ये हमने टाइम निकाला भैया कि कितना टाइम में वो एक्स चली, वो टाइम की वैल्यू इसमें रखी, तो ये टी की वैल्यू देखिए रखने के बाद में ये जो इक्वेशन आ गई ये एक्स और वाई में आ गई। तो अगर ये जो इक्वेशन होती है बच्चों, जो कोऑर्डिनेट्स के बीच में जो रिलेशन एस्टेब्लिश किया जाता है उसे आप बोलते हैं इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी, पथ की समीकरण, और वो एक पैराबोला की इक्वेशन, इसलिए जो पाथ है वो पैराबोलिकल है। एक बात ठीक। अब दूसरी बात हमको यहाँ पर जो निकालनी है बच्चों, हमने ये तो निकाल दिया, अब हमको निकालना है कि कितने किसी भी टाइम के बाद, अभी आपने किसी भी टाइम के बाद उसका डिस्प्लेसमेंट निकाला, अब आपको निकालना है कि किसी भी टाइम के बाद उसकी वेलोसिटी क्या होगी। तो देखिए इसके लिए मैं इस डायग्राम को रीडिज़ाइन करता हूँ, रीड्रॉ करता हूँ। ये आपने बॉल को फेंका, ठीक है, अभी बॉल को आपने you velocity से फेंका, कितने एंगल पर फेंका, थीटा एंगल पर। बॉल पी पर पहुँची, ठीक है, बॉल पी पर पहुँची, बॉल की वेलोसिटी क्या होगी वो हमको निकालनी है। तो वेलोसिटी कैसे निकालेंगे बच्चों, उसके लिए हम लोग इक्वेशन लगाते हैं। फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion जो होती है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगाता हूं। देखिए फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion क्या होती है, v equals to U plus A T. आप एक बात तो जानते हैं, जो तीनों इक्वेशन ऑफ motion है, v equals to u plus a t, s equals to u t plus half a t square, v square equals to u square plus two s, ये जो तीनों इक्वेशन ऑफ motion है ये केवल तभी लगती हैं जब बॉडी का एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म हो। If it is moving with certain non uniform acceleration then you can not go. Okay, तो ये अभी तो अभी यहाँ पे यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ही है, gravitational acceleration is of course a uniform one. Okay, so हम लगा सकते हैं v equals to u plus a t. अभी यहाँ पर देखिए, अभी मैं एक्स एक्सिस के लिए लगाता हूँ तो सब कुछ मैं एक्स के लिए लिखूंगा। ये देखिए, मैंने इनिशियल वेलोसिटी एक्स के अलॉन्ग लिखी, एक्सेलरेशन अलॉन्ग एक्स एक्सिस लिखा और वेलोसिटी भी फाइनली एक्स एक्सिस के अलॉन्ग लिखी। और टाइम का तो एक्सिस से कोई लेना देना नहीं है भैया, time is not a vector quantity, time तो टेंसर क्वांटिटी होती है। मैं बता चुका हूँ आपको पहले भी, टाइम जो है वो टेंसर क्वांटिटी मानी गई है। एनीवेज, अब यहाँ पर देखिए ये आपने क्या लिया, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी, एक्स एक्सिस की डायरेक्शन का एक्सेलरेशन और ये एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की फाइनल वेलोसिटी और ये टाइम। ठीक है, अभी यहाँ पर देखिए you, you x की वैल्यू आप लिख चुके हैं पहले ही, कितनी थी, you cos theta. भाई you x की वैल्यू कितनी थी, मैं यहाँ पर ये क्वांटिटी लिख देता हूँ। चलिए साहब, ये you x कितना था, you cos theta था, और यू वाई कितना था, जस्ट रिजॉल्व किया आपने और कुछ नहीं किया, आपने जस्ट रिजॉल्व किया, you got this, you got this, you got this. ठीक है भैया, ये आ गया। और ये चूंकि माइनस, अ, ऊपर के डायरेक्शन को पॉजिटिव माना इसलिए नीचे नेगेटिव हो गया। <clears throat> Sorry, तो you x कितना, you cos theta, A x कितना, ए एक्स साहब जीरो इंटू टी। अब आप देखिए ये कितना आ रहा है, ये आप देखिए you cos theta आ रही है, एक्स एक्सिस के अलोंग जो वेलोसिटी है बच्चों वो कितनी है, u cos theta. X axis के अलोंग वेलोसिटी जो आ गई वो you cos theta आ गई। कब, टाइम टी के बाद। टाइम टी के बाद एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी जो है बच्चों वो इतनी आ गई। ओके, अब मैं निकालता हूँ वी वाई, वी वाई निकालता हूँ। सो वी वाई कितना होगा, U Y plus A Y into T. V Y equals to कितना, U Y plus A Y into T. अच्छा, यू वाई का जहाँ तक सवाल है तो यू वाई है बच्चों कितना, you sine theta और ए वाई की वैल्यू माइनस जी और ये टी, तो ये आपके पास में कितना आ गया, वी वाई। ठीक है, सो ये आपके पास में आ गई टाइम टी के बाद वाई एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी, टाइम टी के बाद वाई एक्सिस की डायरेक्शन की वेलोसिटी और टाइम टी के बाद एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी। अगेन सेइंग, देखिए मुझे निकालना है इस पॉइंट पी पर जब बॉल पहुंची उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है। तो पॉइंट पी पर पहुंचने के बाद वेलोसिटी की डायरेक्शन, वो वेलोसिटी की वैल्यू क्या है वो निकालनी है मुझको। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं इक्वेशन लगाता हूँ, first equation of motion, velocity निकालनी है तो लाजमी है। अभी v x equals to u x plus a x t, u x की वैल्यू कितनी, you cos theta, A x की वैल्यू कितनी, जीरो। सॉल्व किया साहब, ये you cos theta आ गई और यहाँ पर u y, u sine theta, a y minus g, ये कुछ आया। अच्छा, अब एक बात देखिए आप, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए जो वी वाई आ रहा है, वी वाई टाइम पर डिपेंड कर रहा है, जबकि जो वी एक्स है वो टाइम पर डिपेंड नहीं कर रहा। वी एक्स जो है बच्चों वो टाइम पर डिपेंड नहीं कर रहा, अर्थात कि एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी में देखिए you initial velocity जो जो भी दिया आपने वो दी है, कांस्टेंट है। और जहां तक कॉस थीटा का सवाल है तो वो भी कांस्टेंट है, थीटा भाई इनिशियल एंगल है, है ना, थीटा जो है वो इनिशियल एंगल है, वो भी कांस्टेंट है। तो अब देखिए ये जो पूरी वेलोसिटी आ रही है बच्चों, ये पूरी की पूरी वेलोसिटी कांस्टेंट आ रही है, ये पूरी वेलोसिटी कांस्टेंट आ रही है। देखिए आप इस इक्वेशन में कहीं पर भी टाइम नहीं आ रहा, क्योंकि देखिए चेंज क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है टाइम। जब बॉल यहां से यहां तक पहुंची तो टाइम लगातार चेंज हुआ। सपोज कीजिए यहां से यहां तक बॉल पांच सेकंड में पहुंच गई, कितने सेकंड में, पांच सेकंड में बॉल यहां से यहां पहुंची, तो टाइम तो लगातार चेंज हुआ। अभी जीरो सेकंड, फिर zero point zero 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 one second, फिर ऐसे ही जीरो लगाओ इतने आठ दस जीरो, फिर उनके बाद में two second, three second, five, likewise, तो टाइम लगातार चेंज हो रहा है। और टाइम चेंज होगा बच्चों तो वी वाई चेंज होगा, टाइम चेंज होगा तो we x में चेंज नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए वी वाई का जो फार्मूला आपके पास में बनकर आया है, जो वी वाई का फार्मूला आया बच्चों, उसमें टाइम लिखा हुआ आ रहा है, we x के फार्मूले में टाइम कहाँ है? कहीं नहीं है। It is independent of time. भाई वाई एक्सिस की डायरेक्शन में वेलोसिटी टाइम पर डिपेंड कर रही है, लेकिन एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में वेलोसिटी टाइम पर डिपेंड नहीं कर रही। The velocity along x axis is constant. जब projectile motion होता है बच्चों तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में वेलोसिटी कांस्टेंट है, और वो होनी भी है। क्यों होनी है जरा समझिए। आप जानते हैं भाई एक्सिलरेशन होता है rate of change of velocity. Acceleration होता है rate of change of velocity. तो यदि मैं एक्स एक्सिस के डायरेक्शन का एक्सेलरेशन बोलूं तो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी का चेंज का रेट बोलूंगा। अभी आप देखिए ए एक्स कितना है, जीरो है। एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लगा, क्योंकि बॉल पर जब बॉल एयर में आई तो बॉल पर सिर्फ एक फोर्स लग रहा है, वो है ग्रेविटी का। सो ये फोर्स जीरो, ये एक्सेलरेशन जीरो। और जहां तक इसका सवाल है तो ये d v x upon d t, अभी डी वी एक्स कितना, देखिए ये जीरो होगा। अभी देखिए इससे न्यूमरेटर कितना हो गया बच्चों, इससे न्यूमरेटर जीरो हो गया। क्यों जीरो हो गया भाई? अगर कोई रेशो जीरो है, अगर दो क्वांटिटीज का रेशो जीरो है तो इसका तात्पर्य न्यूमरेटर जीरो, और न्यूमरेटर जीरो तो we x की वैल्यू क्या आएगी बच्चों, we x की वैल्यू कितनी आ गई, कांस्टेंट। क्यों आ गई? अरे भाई सिंपल सी बात है, मैं फिर कह रहा हूं, acceleration is defined as rate of change of velocity. वेग में परिवर्तन की दर वेलोसिटी में रेट ऑफ चेंज होता है एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन जीरो है तो इन दोनों का रेशो जीरो, इन दोनों का रेशो जीरो, तो न्यूमरेटर जीरो। डीवीएक्स क्या, change in velocity, change in velocity along x axis, और अगर चेंज जीरो है तो इसका मतलब वो क्वांटिटी कांस्टेंट है। सो भैया यहाँ पर जो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी होगी वो कांस्टेंट होगी, और आप देख सकते हैं but velocity along y axis change हो रही है, it is dependent upon time, ये इस टाइम पर, समय पर निर्भर कर रही है। तो टाइम पर ये डिपेंड करती है बच्चों, लेकिन एक्स एक्सिस की वेलोसिटी टाइम पर डिपेंड नहीं करती, एक बात ठीक।
अब अगर एग्जैक्टली मुझसे बोला जाए कि वेलोसिटी की वैल्यू कितनी, तो मैं वेक्टर फॉर्म में क्या बोलूँगा बच्चों, वेक्टर फॉर्म में I will say it is V x I cap plus V y J cap. अरे भाई किसी भी वेक्टर को कैसे निकाला जाता है, X component I cap plus Y component J cap plus Z component K cap. लेकिन अभी हम तो two dimensional motion के बारे में बात कर रहे हैं, तो जेड वाले को भूल जाइए। तो ये आपके पास में हो गया V x I cap plus V Y J cap. और वी एक्स का सवाल जहां तक है बच्चों, तो ये तो हो गया u cos theta into I cap. और जहां तक इसका सवाल है तो ये है u sine theta minus g into t into J cap. So this is finally velocity. Finally मतलब when object is reaching to point P, जब ऑब्जेक्ट पॉइंट P पर पहुंच गया, जब ऑब्जेक्ट पॉइंट P पर पहुंच गया बच्चों, तो उसकी वेलोसिटी अगर वेक्टर फॉर्म में बोली जाए तो वो कुछ ये होगी। And if somebody is interested in finding only magnitude, यदि केवल परिमाण ही मुझको चाहिए, then I say v is equals to कितना बच्चों, under the root of V x square plus V y square. So v की वैल्यू होगी under the root of vx square plus vy square, and you people can substitute the values of vx and vy. Here if I put the value of vx, then it is how much it is, vx की वैल्यू आप देखिए, it is u cos theta, and what about vy, it is u sin theta minus g into t whole square. So this has given you velocity along y, oh sorry, total velocity आ गई आपके पास, ठीक है। So अगर टाइम t के बाद अगर वेलोसिटी वेक्टर मुझसे बोला जाए तो बच्चों वो ये होगा, और यदि मुझसे वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड पूछा जाए तो वो ये होगा। एक बात, अब ये तो चलिए समझ में आ गया कि हमको टाइम t के बाद वेलोसिटी कितनी होगी भाई, हमको ये भी समझ में आ गया कि मैग्नीट्यूड वाइज कितनी होगी, वेक्टर फॉर्म में कितनी होगी। अब अगर मुझसे बोला जाए कि डायरेक्शन क्या होगी, भैया एक बात तो कंफर्म है कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है तो उसकी कुछ डायरेक्शन होगी। तो अब पॉइंट पी पर पहुंचने के बाद वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, तो डायरेक्शन निकालने के लिए क्या मैं आपको बता चुका हूँ two dimensional motion में, थोड़ी देर पहले हम लोगों ने समझा था कि अगर कभी कोई ऑब्जेक्ट कर्विलीनियर पाथ पर चलता है तो किसी भी पॉइंट पर आप टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे। जिस भी पॉइंट पर आपको वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी है आप उस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ कीजिए। What is the direction of tangent and any point gives us the direction of velocity at that point. किसी भी पॉइंट पर यदि आपने टेंजेंट ड्रॉ कर दी, स्पर्श रेखा खींच दी, तो स्पर्श रेखा की दिशा उस बिंदु पर वेग की दिशा को निरूपित करती है, व्यक्त करती है, रिप्रेजेंट करती है, डिनोट करती है, हमें वो एक्सप्लेन करती है। सो, अभी वेलोसिटी की डायरेक्शन अगर मुझे निकालनी है तो वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी बच्चों, यहाँ पर ये लीजिए साहब, मैंने ये टेंजेंट ड्रॉ कर दी। So this is the direction of velocity. So graphically if somebody is, uh, is, uh, willing to determine the direction of velocity, अगर कोई व्यक्ति को वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी है ग्राफिकली, तो आप एक, एक टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए, आपको डायरेक्शन मिल जाएगी। लेकिन, लेकिन यदि मुझे इसको मैं, अगर मुझे निकालना है कि चलिए साहब वेलोसिटी कितनी होगी, वो ये आ गई। अगर मुझसे कोई पूछता है कि इस समय सर इसकी डायरेक्शन बताइए, तो डायरेक्शन मैंने बताया आपको ग्राफिकली तो आप टेंजेंट ड्रॉ कर देंगे, लेकिन अगर मैथमेटिकली आपको बताना है तो मैथमेटिकली कैसे करेंगे। सपोज कीजिए ये जो डायरेक्शन है वेलोसिटी की, ये एक्स एक्सिस के साथ में एंगल फाई बना रही है। Let us assume that velocity is making angle phi with the positive direction of x axis. अगर मैंने मान लिया कि जो वेलोसिटी है वो positive direction of x axis के साथ में फाई एंगल बना रही है, then you will say that tan phi is equals to vy upon vx. बताया था मैंने आपको किसी भी मूवमेंट पर अगर आपको वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी तो ग्राफिकल तरीका टेंजेंट ड्रॉ कर दीजिए, और मैथमेटिकली क्या होता है वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी और एक्स एक्सिस के वेलोसिटी, और यहाँ पर फाई क्या है एक्चुअली वहाँ पर हम लोगों ने जो फार्मूला अभी two dimensional motion में पढ़ा था तो मैंने थीटा लिखा था। अब मैं यहाँ थीटा नहीं लिख सकता क्योंकि थीटा यहाँ पर इनिशियल एंगल है, तो अब यहाँ पर मैं एंगल को फाई मान लूँ, अल्फा मान लूँ, बीटा मान लूँ, गामा मान लूँ, कुछ भी मान लूँ, पर थीटा नहीं मान सकता क्योंकि थीटा फिक्स हो गया कि वो इनिशियल वाला एंगल है। सो, अगर इस मोमेंट पर वेलोसिटी ने y axis, sorry x axis के साथ एंगल फाई बनाया तो टेन फाई इक्वल्स टू हो जाएगा v y upon v x, so that phi equals to क्या हो जाएगा बच्चों, फाई इक्वल्स टू हो जाएगा tan inverse v y upon v x. So ये आपके पास में फाई की वैल्यू आ गई। ओके, ये फाई की वैल्यू आ गई कितनी, tan inverse v y upon v x. तो ये आपके पास में क्या आ गया फाई, मतलब उस समय उस पर्टिकुलर मोमेंट पर जो वेलोसिटी है, जो डायरेक्शन ऑफ motion है वो एग्जैक्टली क्या होगी, वो एक्स एक्सिस के साथ में कितना एंगल बना रही होगी। So that is calculated in this way. So ये आपके पास में वेलोसिटी आ गई। अभी हमें, हमने डिस्प्लेसमेंट भी निकाल दिया, ठीक है। आगे क्या काम करना है, आगे मेरे को करना है साहब यहाँ पर क्या बच्चों, मुझे निकालना है कि ये कितने टाइम बाद टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँच जाएगी। ओके, आप चाहे तो एक बार खुद से वीडियो को विश्राम देकर एक बार खुद से निकाल सकते हैं कि भैया अगर मैंने, मुझे कितने टाइम बाद ये बॉल जो है वो इसके टॉप पर पहुंचेगी, या यूँ बोला जाए कि इसकी मैक्सिमम हाइट कितनी आएगी, वो निकालनी है, दोनों बातें, ठीक है। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके विश्राम देकर थोड़ी देर खुद से ट्राई कर सकते हैं, बहुत आसान बात है, है ना, कि कितने टाइम बाद बॉल टॉप पर पहुंचेगी, तो कोशिश कीजिए। अदरवाइज यदि मैं बिना रुके बिना विश्राम लिए कोशिश करूँ तो क्या मिलता है उस बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ। देखिए अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर हो क्या रहा है। आप projectile motion के बारे में बात कर रहे हैं और इवन कोई भी motion हो, किसी भी मूवमेंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन टेंजेंट ड्रॉ करके आती है। यहाँ आपने टेंजेंट ड्रॉ करी, आपने यहाँ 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 टेंजेंट ड्रॉ करी। अरे मुझे जिस किसी पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी है, मैं एक सिंपल सरल आसान सा काम ये करता हूँ, उस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ कर देता हूँ। अभी आप देखिए जब आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, यहाँ पर आपने टेंजेंट ड्रॉ करी तो इसका एक्स कंपोनेंट आया ये और वाई कंपोनेंट आया ये। यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करी तो इसका एक्स कंपोनेंट आया ये और वाई कंपोनेंट आया ये, ठीक है। यदि आपने यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करी तो इसका एक्स कंपोनेंट आएगा ये और वाई कंपोनेंट आएगा ये।
यदि आपने यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ करी तो उसका एक्स कंपोनेंट आएगा ये और वाई कंपोनेंट आएगा ये। यहाँ पर आपने टेंजेंट ड्रॉ करी तो यहाँ केवल एक्स कंपोनेंट आ रहा है। ये देखिए, ये हाईएस्ट पॉइंट है, ये टॉप मोस्ट पॉइंट है, टॉप मोस्ट पॉइंट है, ओके। यहाँ पर केवल ऐसी की ऐसी टेंजेंट आ रही है, यहाँ पर एक्स कंपोनेंट आ रहा है ये और वाई कंपोनेंट आ रहा है ये, एक्स कंपोनेंट आ रहा है ये और वाई कंपोनेंट आ रहा है ये, और यहाँ पर एक्स कंपोनेंट आ रहा है ये और वाई कंपोनेंट आ रहा है ये। ओके, आपको किसी भी पॉइंट पर वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालनी है, then you will do one thing, you will draw tangent at the given point. आप उस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ कीजिए, उस पॉइंट पर स्पर्श रेखा खींच दीजिए। What is the direction of tangent gives us the direction of velocity at that point. तो मैंने यहाँ पर टेंजेंट ड्रॉ कर दी, तो देखिए ये उसका एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट, ये एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट, ये एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट, ये एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट। लाइकवाइज यहाँ पर भी आपने बात करी। आप क्या करेंगे, आपको निकालना है कि कितने टाइम बाद बॉल जो है वो उसके टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंची। जब मैंने बॉल को थ्रो किया तो मुझे निकालना है बच्चों after how much time, after how much time the ball reaches to its highest position. कितने समय के पश्चात गेंद उसकी सबसे उच्चतम बिंदु पर पहुंच जाएगी, तो वो कैसे निकालेंगे, उसके लिए हमको काम करना है, ठीक है। तो हम लोगों ने वन डी motion में कैसे किया था भाई, जब हम बॉल को फेंकते थे तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाकर उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती थी, है ना। आपने भैया अगर वन डी motion में भी ऐसे ही किया था कि कितना टाइम में बॉल ऊपर पहुंचेगी, तो उसके लिए हम क्या करते थे, हम बोलते थे कि हाईएस्ट पॉइंट पर जाकर वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। तो हमको यहाँ पर भी वही कुछ काम करना होगा। लेकिन बच्चों यहाँ पर एक गलती करते हैं स्टूडेंट, बहुत सारे लोग गलती करते हैं, मैंने देखा है कि हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो कर देते हैं। देखिए हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो नहीं हो रही है। आप देखिए जब बॉल टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंची then velocity is not becoming zero. ये वन डी motion था, वन डी motion में जब आपने बॉल को फेंका तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर बॉल वेलोसिटी जीरो हो रही है। जब आपने वन डी motion में बॉल को फेंका बच्चों तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो हो रही है, इसमें कोई संशय, संदेह, प्रश्नवाचक चिन्ह, क्वेश्चन मार्क नहीं है। लेकिन जब आप two dimensional motion के बारे में बोल रहे हैं तो देखिए वेलोसिटी जीरो नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? अरे आप देख चुके हो भैया, जो एक्स एक्सिस के अलोंग वेलोसिटी है वो तो पूरे motion में कांस्टेंट है, उसमें तो कभी कोई चेंज आया ही नहीं है। अगर चेंज आता तो फिर इसमें भी चेंज आता, इसमें चेंज आता तभी तो चेंज आता। हम देख चुके हैं जो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है भाई, वाई एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी चेंज हो रही है। It is that velocity. आप देखिए यहां पर आपको दिख भी रहा है कि अभी देखिए वाई एक्सिस की वेलोसिटी ऊपर, ये ऊपर, ये ऊपर, ये ऊपर, है ना, और बाद में देखिए नीचे हो गई। क्लियर? एक बार फिर समझाता हूं। देखिए एक्स एक्सिस की वेलोसिटी ऊपर, एक्स एक्सिस की वेलोसिटी ऊपर, एक्स एक्सिस की वेलोसिटी ऊपर, सॉरी सॉरी सॉरी, एक्स के अलॉन्ग तो हमेशा इधर ही है, इधर ही है, सॉरी सॉरी सॉरी, फिर कहूंगा एक बार। लेकिन वाई के अलॉन्ग वेलोसिटी क्या, इधर ऊपर, इधर ऊपर, इधर ऊपर, इधर ऊपर, इधर नीचे, इधर नीचे। सो, आप देखिए इस केस में क्या हो रहा है बच्चों, जो बॉल को आपने जब फेंका तो बॉल की एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी तो चेंज होगी नहीं, वो तो भैया कांस्टेंट है, वो तो नियत है, फिक्स है, बिल्कुल फिक्स्ड है। It is the velocity along y axis which is changing. और टॉप मोस्ट पॉइंट पर यदि आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो आप देखिए जो टॉप मोस्ट पॉइंट आएगा वहां पर जो टेंजेंट आएगी ना वो बिल्कुल सीधी की सीधी ऐसी आएगी। टॉप मोस्ट पॉइंट पर velocity does not become zero. Top most point पर बच्चों velocity along y axis become zero, क्योंकि टॉप मोस्ट पॉइंट से जस्ट पहले बॉल ऊपर जा रही थी और टॉप मोस्ट पॉइंट के जस्ट बाद बॉल नीचे आ रही है। एक बार फिर बोल रहा हूं, टॉप मोस्ट पॉइंट से जस्ट पहले बॉल कहां जा रही थी भैया, ये टॉप मोस्ट पॉइंट है, तो टॉप मोस्ट पॉइंट से पहले जस्ट पहले बॉल कहां आ रही थी, ऊपर, और टॉप मोस्ट पॉइंट के बाद बॉल कहां आ रही है, नीचे। मैं आपको बता चुका हूं where an object reverses its direction of motion exactly by 180 degree, वहां पर उसकी वेलोसिटी जीरो होती है। मैं बता चुका हूं। देखिए हम जब बॉल को थ्रो करते हैं, वर्टिकली फेंकते हैं, तो बॉल पहले ऊपर जाती है फिर बाद में नीचे आती है, यहां पर जाकर उसकी वेलोसिटी जो है बच्चों वो जीरो हो जाती है। Where the object is reverses the direction of motion, वहां पे वेलोसिटी जीरो होती है। अब आप देखिए यहां पर अगर इसके ठीक पहले तक बोला जाए तो इसके ठीक पहले तक तो बॉल ऊपर जा रही थी, वर्टिकली ऊपर जा रही थी, और ठीक बाद वर्टिकली नीचे आ रही है, लेकिन हॉरिजॉन्टली तो पहले भी इधर जा रही थी, अभी भी इधर जा रही है। भाई बॉल ये टॉप मोस्ट पॉइंट है तो अभी, अभी भी इधर राइट में जा रही है। देखिए आपको, आप, आपके लिए अगर देखा जाए तो ये राइट है और अभी भी राइट में जा रही है। एक्स के अलॉन्ग तो उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हुई, एक्स के अलॉन्ग उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हुई है बच्चों, क्योंकि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी कांस्टेंट है, वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हो रही। तो इस बात को बिल्कुल गांठ बांध के रख लीजिए, you have to stick this thing into your mind completely that velocity in projectile motion at top most point does not become zero. It is the vertical component, is the component along the y axis which is vanishing out at the top most point. शिखर बिंदु पर, उच्चतम बिंदु पर, सबसे ऊपरी बिंदु पर वेलोसिटी जो वाई एक्सिस के अलॉन्ग की बच्चों वो जीरो होती है। एक्स के अलॉन्ग की वेलोसिटी जीरो नहीं हो रही है, एक्स के अलॉन्ग वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, ठीक है। सो अभी मैं निकालना चाहता हूं कि कितने टाइम बाद बॉल टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंचेगी। तो आप पहली बात तो ये समझ लीजिए, आपने वन डी motion में कैसे किया था, आपने देखा था कि कितने टाइम बाद वेलोसिटी जीरो हो रही है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी हमको करना है। लेकिन बच्चों यहाँ पर वेलोसिटी जीरो नहीं हो रही है, मैं फिर कह रहा हूँ यहाँ पर वाई एक्सिस के अलॉन्ग की वेलोसिटी जीरो हो रही है, ठीक है। ये वाई एक्सिस के अलॉन्ग क्यों भाई, जैसे जैसे बॉल ऊपर जा रही है वाई के अलॉन्ग जो वेलोसिटी पहले इससे जस्ट पहले तक टेंजेंट सारी जो है सारी टेंजेंट ऊपर आ रही है, देखो टेंजेंट ऊपर आ रही है तो उनका कंपोनेंट भी ऊपर आएगा। अब टेंजेंट नीचे हो गई, लेकिन यहाँ पर देखा जाए टॉप मोस्ट पॉइंट पर तो टेंजेंट बिल्कुल एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में है, यहां पर जाने पर वाई एक्सिस की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है, वाई के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, एक्स के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो नहीं होगी। अब यहाँ पर देखिए अभी वी वाई कितना जीरो हो गया, तो अभी देखें हम इसको लिए कैसे कर सकते हैं। वी वाई इक्वल्स टू कितना बच्चों, U Y plus, sorry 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 मैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion लगा रहा हूँ ए वाई टी, ठीक है। अभी आप देखिए टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाने के बाद में बॉल की वेलोसिटी कितनी, जीरो, और यू वाई कितना, you sine theta.
ए वाई कितना, माइनस जी। और कितने टाइम के बाद बॉल पहुँची, तो हमने मान लिया कि सपोज कर लीजिए साहब टाइम टी वन के बाद बॉल ऊपर पहुँची। After how much time ball is reaching to the top most point, it is reaching to the top most point after time T one. ठीक, माइनस वाली क्वांटिटी को आप इधर ले आइए, so this will become positive, this is u sine theta. Okay, now you determine, you will find t की वैल्यू जो आएगी बच्चों वो आ जाएगी u sine theta over g. So after this much time, इतने समय के बाद, इतने समय के बाद जो है बॉल बच्चों वो टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँच जाएगी, सबसे ऊपरी बिंदु पर पहुँच जाएगी। ओके, इतने टाइम के बाद जो बॉल है बच्चों वो सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँच जाएगी, सबसे ऊपरी बिंदु पर पहुँच जाएगी। एक क्लियर हो जाएगा मेरे ख्याल से। देखिए टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाकर फिर मैं बोल रहा हूँ वेलोसिटी जीरो नहीं हो रही, वाई एक्सिस के अलॉन्ग की वेलोसिटी जीरो हो रही है। तो कितने टाइम बाद वेलोसिटी जीरो हुई वो हमने निकालना था। तो इतने टाइम के बाद वाई एक्सिस की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, और जब वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो वो टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँच जाएगी। तो मैं बोल सकता हूँ कि after this much time ball will reach to top most point. एक बात तो ये हो गई। अब आपको निकालना है क्या, वाई एक्सिस के अलॉन्ग की आपने इतना निकाल लिया, ठीक है। अब यहाँ एक काम करते हैं हम लोग, और अब हम यहाँ पर ये निकालते हैं कि अगर मान लीजिए, सपोज कीजिए, मैं एक बहुत, अ, न्यूमेरिकल लेवल की एक बात बता रहा हूँ आपको कि अगर ऐसा कोई क्वेश्चन बन जाए कि अगर हमने मान लीजिए किसी बॉल को थ्रो किया था इनिशियली, इनिशियली हमने उसको जो थ्रो किया था वो इनिशियली उसको हमने के काइनेटिक एनर्जी से थ्रो किया था। कितनी काइनेटिक एनर्जी से, ध्यान दीजिए, मैंने एक आपको क्वेश्चन दिया कि एक बॉल को मैंने इनिशियली हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल पर फेंका, मैंने एक बॉल को हॉरिजॉन्टल के साथ थीटा एंगल पर फेंका और इनिशियल उसको काइनेटिक एनर्जी के दी, बताइए टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी। ठीक है, मैं फिर क्वेश्चन बोल रहा हूँ, मैंने एक बॉल को you velocity, मैंने एक बॉल को थीटा एंगल पर फेंका, इनिशियल उसको काइनेटिक एनर्जी के दी, आपसे पूछा है टॉप मोस्ट पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, तो आप थोड़ी देर विश्राम लेकर खुद से ट्राई कर सकते हैं, अदरवाइज हम करें तो कैसे करेंगे। मैं शर्तिया तौर पर बोल सकता हूं कि कई लोग यहाँ पर एक गलती करते हैं कि सर टॉप मोस्ट पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी, सर टॉप मोस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। अरे भैया मैं बोल चुका हूँ आपको, बार बार मैं उसी बात पर स्ट्रेस दिया करता हूँ जहाँ हमारी गलतियाँ होती हैं, और एक लंबा चौड़ा सा अनुभव है बच्चों मेरे साथ में। अनडाउटेडली मैंने देखा है कि कई लोग बोलते हैं, इतना बोलने के बाद भी बोलते हैं सर टॉप मोस्ट पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी जीरो। बेटा क्यों सर वेलोसिटी जीरो हो रही है? अरे बेटा मैंने कहाँ बोला वेलोसिटी जीरो हो रही है, मैंने तो ये कहा कि वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हो रही है, क्या एक्स के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हुई है? नहीं हुई है, है ना। तो चलिए हम कैसे करते हैं जरा देखते हैं। इनिशियली मैंने मान लिया भाई इनिशियली उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी थी, के थी। सो ये मान लो जो बॉल है, जो बॉडी है जिसको आपने फेंका है, जिसे आप प्रोजेक्टाइल भी कहा करते हैं कई बार, जिसे फेंकते होते हैं उसे भी प्रोजेक्टाइल कहा जाता है, ठीक है। सो, अ, मैंने मान लिया चलिए साहब जो बॉल है उसका मास एम है, मैंने मान लिया कि बॉल की जो वेलोसिटी है वो यू है, लेट मी एज्यूम that जो बॉल है उसका मास एम है, बॉल की वेलोसिटी you है, तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो होगी हाफ एम यू स्क्वायर।
खोपड़ी में आ गई मेरी बात, मैं फिर बोल देता हूँ। देखिए half m u square, K is equal to half m u square, kinetic energy है ना, जानते हैं आप काइनेटिक एनर्जी जूनियर क्लास में पढ़ चुके हैं आप लोग। अब एम क्या, मास, यू क्या, इनिशियल वेलोसिटी। मैंने मान लिया भाई हमको ये गिवन था, ये दोनों क्वांटिटीज मैंने मेरे मर्जी से मानी है कि मैंने माना, मैंने माना कि हाँ भैया बॉल जो है उसका मास एम है और मैंने माना कि बॉल को इनिशियल वेलोसिटी यू दी है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम यू स्क्वायर, ठीक, इनिशियल। अब टॉप मोस्ट पॉइंट पर जब पहुंचे तो मैंने उसकी काइनेटिक एनर्जी को के डैश मान लिया, के एच मान लो, के टू मान लो, जो तुम्हारी इच्छा हो वो मान लो। चलिए, और हाफ, और भाई बॉल जब यहाँ से यहाँ पहुंचेगी तो बॉल के मास में तो कोई चेंज नहीं आएगा, बॉल का मास तो उतना का उतना ही रहेगा। अगर बॉल का यहाँ पर मास एम था तो यहाँ पर भी एम ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर वेलोसिटी कुछ और थी, यहाँ वेलोसिटी कुछ और होगी। और टॉप मोस्ट पॉइंट पर केवल एक्स के अलॉन्ग वेलोसिटी बचेगी, वाई वाली वेलोसिटी तो बाय बाय हो गई भैया। वाई एक्सिस के अलॉन्ग वाली वेलोसिटी बाय बाय हुई है, टोटल वेलोसिटी को बाय बाय मत करना वरना तुम्हारा एग्जामिनर तुमको बाय बाय कर देगा। ठीक है भैया, देखिए मास में कोई चेंज नहीं आया, मास जितना यहाँ था उतना ही मास भैया इत्थे रहना है, उतना का उतना ही मास यहाँ पे रहना, मास में कोई चेंज नहीं आना। और जहां तक वाई एक्सिस के अलॉन्ग की वेलोसिटी की बात है बच्चों, तो that has become completely zero, वो जीरो हुई है, वो शून्य हुई है, वो सिफर हुई है, किंतु एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की वेलोसिटी तो अभी भी है। So it will become half m u square, और वो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यू की वैल्यू जो है वो we x है। ठीक है, अब देखिए ये हाफ एम, और जहां तक we x का सवाल है that you have seen is a constant quantity, और वो किसके बराबर थी, you cos theta के बराबर थी। ठीक है, सो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, हो जाएगा, और इस आधार पर ये कितना हो जाएगा बच्चों, half m u square into cos square theta. अरे आपने स्क्वायर किया है, स्क्वायर किया है भैया, हाफ एम एथे कितना आएगा भाई you square, ए क्या है भाई कॉस स्क्वायर थीटा। और अगर मैं ध्यान से देखूं तो भाई ये भी हाफ एम यू स्क्वायर है और ये भी हाफ एम यू स्क्वायर है। सो I can say कि जो टॉप मोस्ट पॉइंट है बच्चों उस पर भाई हाफ एम यू स्क्वायर क्या था, initial kinetic energy, initial kinetic energy जो कि के थी, और ये कॉस स्क्वायर थीटा। सो ये आपके पास में आ गया kinetic energy at the top most point. बड़ा पॉपुलर किस्म का क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर छोटी मोटे लेवल की एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आ चुका है। सो अगर मैंने कभी किसी बॉल को के काइनेटिक एनर्जी से फेंका तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर उसकी काइनेटिक एनर्जी भैया जीरो नहीं होती, वो हो जाती के कॉस स्क्वायर थीटा। इसमें कोई संशय संदेह प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है कि अगर आप ऐसे फेंकेंगे, यदि आप वर्टिकली फेंकेंगे तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाकर वेलोसिटी पूरी तरह से जीरो हो जाती है, और जो पूरी तरह से जीरो हो जाएगी भैया तो वहां पर टॉप मोस्ट पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी। लेकिन यहां नहीं होगी जीरो, यहां पर वाई के अलॉन्ग की वेलोसिटी जीरो हुई है। एक्स एक्सिस के अलॉन्ग की वेलोसिटी को जीरो कहना एक बहुत बड़ा पाप है और मैं ऐसा पाप नहीं कर सकता। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई भैया, मैं फिर बोल रहा हूँ half M U square initially थी, मैंने मान लिया इनिशियली इसका, भाई मैंने मान लिया इसका मास एम है, इनिशियल वेलोसिटी you दी, तो काइनेटिक एनर्जी इतनी, और हाईएस्ट पॉइंट पर जाकर काइनेटिक एनर्जी के डैश हो गई, half M V X square होगी क्योंकि वाई वाली जीरो हो गई, और ये u square cos square theta और half M U square cos square theta की वैल्यू है बच्चों के, सो ये रख दिया तो ये हो गया के कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। ऑब्वियसली देखिए जब भी कभी कोई न्यूमेरिकल्स बना भी करते हैं तो यहाँ पर भी एक बात होती है, कई बार स्टूडेंट्स जो है वो थोड़ी सी मिस्टेक करते हैं कि जो है वो आंसर्स तो कई बार सही सही ले भी आते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आंसर आप उन पैरामीटर के टर्म्स में होता है जो क्वेश्चन में नहीं दिए। आप अगर आंसर एम के टर्म्स में लाएँगे, यू के टर्म्स में लाएँगे, तो ये आंसर सही कैसे कहलाएगा? आपको क्वेश्चन में क्या दिया है? आपको क्वेश्चन में दिया है कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के है, आपको ये बोला है कि इनिशियली उसको थीटा एंगल पे फेंका, आपसे कहीं पर भी मास के बारे में नहीं बोला, वो मैंने माना। मुझे कहीं पर भी इनिशियल वेलोसिटी के बारे में नहीं बोला, वो मैंने माना। सो आंसर ये करेक्ट नहीं कहला सकता एज सच, कॉन्सेप्चुअली ये करेक्ट है, लेकिन बेटा जो अगर देखा जाए तो क्वेश्चन में मुझे पैरामीटर्स जो दे रखे थे वो के और थीटा दे रखे थे, so answer should be in terms of those parameters only, it is why I say ये, ठीक। चलिए साहब, तो अभी आपने देख लिया कितना टाइम बाद वो टॉप पर पहुँची, उतने टाइम के बाद वो टॉप पर पहुँची बच्चों जितने टाइम के बाद उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई। सो ये आपने निकाल दिया। आगे की बात अब हमको निकालनी है कि ये जब पहुँची तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँचने के बाद उसकी जमीन से हाइट क्या है, this I want to calculate. ये जमीन से हाइट कितनी आ गई जब ये यहाँ पर पहुँची तो उसकी जमीन से हाइट क्या होगी। अब वो कैसे निकालेंगे देखिए, तो हम जमीन से हाइट जो है that can be determine in two ways, either you go in this way half, भाई देखिए हाइट मतलब क्या, हाइट मतलब ultimately the displacement along Y axis, height मतलब डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई एक्सिस, तो आप बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई एक्सिस क्या, y equals to U Y T plus half A Y T square. अरे भाई second equation of motion S equals to U into T plus half A T square. अभी आप देखिए एस क्या, डिस्प्लेसमेंट, ये वाई एक्सिस के अलॉन्ग का डिस्प्लेसमेंट, भाई हाइट जो है ultimately it is the displacement along Y axis ना, तो ये आ गया। यू वाई कितना, भाई why you क्या, अब चूँकि आप वाई एक्सिस के लिए ले रहे हैं तो यू भी आप वाई एक्सिस के लिए लेंगे, ए भी आप वाई एक्सिस के लिए लेंगे, और जैसा मैंने पहले भी कहा, बहुत बार कहा कि टाइम तो भैया कोई एक्सिस के लिए नहीं होता, टाइम तो एक टेंसर क्वांटिटी है, तो वो आपके पास में कुल मिलाकर ऐसा हो जाएगा। अभी देखिए जब बॉल यहाँ से यहाँ पहुँची, या यूँ कहूँ कि बॉल जब ओ से top most point, top most point को हम नाम दे देते हैं, चलिए एक काम करते हैं, टॉप मोस्ट पॉइंट को हम नाम दे देते हैं ए नाम दे देते हैं इसको, ठीक है। तो अभी अगर देखा जाए तो बॉल ओ से जब ए तक पहुँची तो उसने खूब सारा चला, इतना चला, इसमें कोई संशय संदेह नहीं है, उसने इतना चला, लेकिन वाई एक्सिस के अलॉन्ग कितना चला, वाई एक्सिस के अलॉन्ग उसने चला एच, और यू वाई कितना बच्चों, you sine theta, और बॉल को यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में टाइम कितना लगा वो आप निकाल चुके हो, वो टी वन था, plus half A Y, A Y कितना माइनस जी, और ये कितना टी वन स्क्वायर। होप आपको समझ में आया होगा।
देखिए बॉल जब ओ से ए तक पहुँची, ए टॉप मोस्ट पॉइंट, शिखर बिंदु, ए जो है भैया वो टॉप मोस्ट पॉइंट है, वो शिखर बिंदु है। तो यहाँ पर यदि हम देखें तो जब बॉल ओ से ए तक पहुँची तो उसने वाई एक्सिस के अलॉन्ग कितना चला, उसने वाई एक्सिस के अलॉन्ग एच चला। यू वाई कितना, you sine theta. यहाँ से यहाँ तक टाइम कितना लगा बॉल को, टी वन टाइम लगा। ए वाई कितना, माइनस जी, और टाइम कितना, टी वन। भाई ball is taking, how much time it is taking in moving from O to A. Ball को ओ से ए तक पहुँचने में, बॉल को ओ से ए तक पहुँचने में कितना टाइम लगा, तो बॉल को ओ से ए तक पहुँचने में टाइम टी वन लगा, लगा। और उसने वाई एक्सिस के अलॉन्ग कितना चला, मैं फिर कह रहा हूं यहाँ पर कई लोग कंफ्यूज होते हैं, अरे सर उसने तो इतना सारा चला। अरे चला ना बेटा, मैं कहां मना कर रहा हूं, I agree, I agree ball has travelled from O to A, this is the net displacement, but बच्चों I am going to apply this equation along the Y axis only. मैं सिर्फ वाई एक्सिस के अलॉन्ग बोल रहा हूं, तो वाई एक्सिस के along H, U Y U sine theta, time T one, A Y minus G into T one square. अभी, अभी क्या होगा बच्चों, यहाँ पर जरा देखिए, ये एच हो गया, ठीक है। अभी you sine theta और टाइम की वैल्यू अभी थोड़ी देर पहले आपने निकाली है, होप आपकी कॉपी में लिखी होगी, मैंने तो मिटा दी थी, U sine theta over G, correct. इतने टाइम के बाद बॉल जो है भैया वो टॉप मोस्ट पॉइंट पे पहुंची है, इतने टाइम के बाद बॉल की वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हुई है, minus G by two into U sine theta upon G. ठीक है भाई, तो ये यहाँ तक हमारे पास में U sine theta into T one की value U sine theta upon G minus G by two U sine theta by G का होल स्क्वायर। ठीक, अभी क्या होता है बच्चों, ये u into u into sine theta, u into sine theta will become u square sine square theta upon g. ठीक भैया, क्या हुआ देखिए, u into u will become u square sine theta into sine theta will become sine square theta upon g minus g by two. अभी कितना हो जाएगा, this will become u square sine square theta upon क्या, जी स्क्वायर। अरे भाई जी बाय टू है, अरे भाई you square है, अरे भाई साइन स्क्वायर है, जी स्क्वायर है, और जी के साथ में जी तो जी जी हो गए भैया, चले गए। तो ये कितना बचा देखिए, ये माइनस, तो this will become u square sine square theta upon g minus u square sine square theta upon two g. ठीक, देखिए ये you square sine square theta और अपॉन टू इंटू जी कितना हो जाना है भैया, टू जी हो जाना है। अब यहाँ पर कुछ कॉमन निकल रहा है तो निकाल लेते हैं, चलिए। ओके, तो देखें क्या हो रहा है। देखिए भैया, है ना, यहाँ पर जो है, आ, you square दोनों में आ रहा है, साइन स्क्वायर थीटा भी दोनों में आ रहा है भैया, और जी भी दोनों में आ रहा है। तो हम दोनों में से जो जो आ रहा है उसको हम कॉमन निकाल लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, u square sine square theta upon g, और इधर बचेगा भैया वन।
कैसे? U square sine square theta upon g पूरा का पूरा कॉमन आ गया, तो इधर बचेगा वन और इधर से you square common आ गया, साइन स्क्वायर थीटा कॉमन आ गया, जी कॉमन आ गया, बचेगा वन बाय टू और वन में से वन बाय टू जाएगा तो दुनिया जानती है भैया वन में से हाफ जाने पर हाफ ही बचता है। सो आप भी जानते होंगे अगर सारी दुनिया जानती है तो, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, u square sine square theta over two g. So ये आपके पास में क्या आ गई, हाइट आ गई। ठीक है भैया, इतनी हाइट उसकी मैक्सिमम हाइट है। कितनी मैक्सिमम हाइट है वो मेरे को कैलकुलेट करनी थी, तो कितनी हाइट थी भैया वो, वो आ गई u square sine square theta upon two g. ठीक है, ये आपके पास में हो गया। ओके, अब क्या हुआ देखिए, मैं फिर बता रहा हूँ, हमें निकालना है कितनी हाइट है। तो हमने क्या करा, ये इक्वेशन लगाई, सेकंड इक्वेशन ऑफ motion. अभी यहाँ से यहाँ तक हमने वाई एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन लगाई, यू वाई की वैल्यू इतनी थी, और बॉल ओ से ए तक कितना टाइम में पहुँची, उतना टाइम में पहुँची जितने टाइम के बाद उसकी वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो हो गई। तो वो टी वन टाइम के बाद हुई थी, अभी थोड़ी देर पहले निकाली थी आपने, वो रखी यहाँ पर रखी, जो सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया और हाइट इतनी आ गई। तो इस तरह से यही तो आपने किया था two dimensional motion में भी, आपने ऐसे ही किया था कि आपने, ओ सॉरी वन dimensional motion में कि आपने कितने टाइम बाद बॉल टॉप पर पहुँचती वो टाइम निकाला था और फिर आपने एच निकाला था। आप ऐसे भी कर सकते हैं, या आपको ध्यान हो हम लोगों ने वन d motion में एक और तरीके से भी किया था कि यदि मैंने v square equals to u square plus two A S, यानी कि थर्ड इक्वेशन ऑफ motion लगाता हूँ, ओके, और यहाँ पर देखते हैं v y square is equal to कितना, u y square plus two a y into y, ये कुछ हो गया है ना भाई, आपने वाई एक्सिस के अलॉन्ग लगाई। अब यहाँ पर देखिए टॉप मोस्ट पॉइंट पर जब बॉल यहाँ पहुँची, जब बॉल ए पर पहुँची तो वेलोसिटी जीरो हो गई, जब बॉल टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुँची तो वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो हो गई। और जहाँ तक यू वाई का सवाल है सो वो you sine theta है, है ना। जहाँ तक ए वाई का सवाल है तो ए वाई माइनस जी है, और जहाँ तक वाई का सवाल है जब बॉल ओ से ए तक पहुँची then how much it has travelled along y axis, it has travelled distance h along y axis. Now this is a negative quantity which you bring on the left hand side so that this will turn into 2gh is equals to u square sin square theta. So this would give you बच्चों h equals to कितना, u square sin square theta upon कितना, टू जी। ठीक, तो ये वो हाइट है, ये वो हाइट है जो उसने अटेन करी। आपने दोनों तरीके से काम कर सकते हैं भैया। आपने, अ, टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाने के बाद क्या भैया, टॉप मोस्ट पॉइंट पे जाने के बाद में वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी जीरो आ रही है, जीरो कर दी, यू वाई की वैल्यू you sine theta थी, ए वाई की वैल्यू माइनस जी थी, और जब बॉल ओ से ए तक पहुँची तो उसने चला तो खूब सारा, पर मेरे को उस खूब सारे से मतलब नहीं है, मेरे को तो सिर्फ उस सारे से मतलब है जो उसने वाई के अलोंग चला है। और वाई के अलोंग उसने कितना चला है, वाई के अलोंग उसने एच चला है। सो आप पुट कीजिए अकॉर्डिंगली आपके पास में आ जाएगी। You can verify in both of these two are same. So either you can go first of all to determine time and how much time it will reach to the topmost point, and thereafter you go, go to calculate the distance h using this equation of motion.
और you can go directly to the equation of motion so that you can determine the height directly. Okay, तो ये आपके पास में था। चलिए अब ये तो हमारे पास में टाइम आ गया साहब, और हमारे पास में आ गया कि, अ, हाईएस्ट मैक्सिमम हाइट कितनी है, ठीक है। अब यदि आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर मैं क्या करता हूँ इसमें और काम की बात करते हैं। अभी मुझे निकालना है कि कितने टाइम के बाद, कितने टाइम के बाद बॉल वापस से ज़मीन पर आ जाएगी, कितने टाइम के बाद बॉल वापस से ज़मीन पर आ जाएगी, जितने टाइम के बाद भैया ये देखिए ओ था और इस पॉइंट को मैंने नाम दे दिया ओ डैश। जब बॉल वापस ओ ज़मीन पर पहुँची उसको मैंने नाम दे दिया ओ डैश। तो मुझे ओ डैश, अ, मुझे टाइम निकालना है और आपको याद दिला दूँ जितने टाइम के बाद बॉल वापस ज़मीन पर आती है, इसे हम वन dimensional motion में भी देख चुके हैं, इसे हम बोला करते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट, उड्डयन काल, हिंदी में इसे उड्डयन काल कहते हैं। कितने टाइम के लिए हमारी फ्लाइट एयर में रही, कितने टाइम के लिए फ्लाइट एयर में रही, उसे हम बोला करते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट, यानी कि उड्डयन काल। और यूजुअली इसे डिनोट किया जाता है कैपिटल टी से। तो I am going to express, I am going to express this, I am going to determine the value of capital T. मुझे कैपिटल टी की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे? आप लोग एक काम कर सकते हैं, आप स्वयं भी पर, अ, कोशिश कर सकते हैं, वीडियो को विश्राम पॉज करके, है ना। अब कैसे करेंगे, तो देखिए कैसे करेंगे, तो उसको करने के लिए भैया कुछ लोगों को मैंने देखा है, आ, कैसे करते हैं सर, जितना टाइम सर उसको ऊपर जाने में लगेगा ना सर, सर उतना ही टाइम उसको नीचे आने में लगेगा sir. How much time sir it is taking in moving upward sir will take the same time in moving downward. भाई जितना टाइम उसको ऊपर जाने में लगा उतना ही टाइम नीचे आने में लगा सर। तो T one plus T one कर दीजिए सर। देखिए ऊपर जाने में टाइम जो लगा था ना सर, अभी आपने देखा था उसको टी वन था सर, जब नीचे आने में जो टाइम लगेगा ना सर वो भी सेम रहेगा। तो sir T one plus T one हो जाएगा sir, T one plus T one sir two T one हो जाएगा सर। और सर ना टी वन की वैल्यू ना सर you sine theta ना अपॉन जी होती है सर। तो ये आ गया टाइम सर। इतने टाइम के बाद बॉल वापस से यहाँ आ जानी है। बात तो सही है बच्चों की, आपने जो आंसर निकाला वो सही निकाला। अगर आपने ऐसा किया है तो मैं ये नहीं कहता कि ये गलत है, लेकिन एक प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर ऐसा लग जाता है कि मैं कैसे मान लूँ कि जितना टाइम उसको ऊपर जाने में लगा उतना ही टाइम उसको नीचे आने में लगा, ये कैसे मान लूँ? मैं, मैं जा-, मैं मानता हूँ आपकी बात को कि आपने बोला ये, और, अम, बच्चों ये आंसर जो आया अगर आपने इस मेथड से किया तो ये आंसर सही है, इसमें कोई मै-, गलती नहीं है। लेकिन अगर ये मेथड आपने अडॉप्ट करी है तो ये मेथड थोड़ी सी गलत कहलाएगी, क्योंकि हमें ये भी तो प्रूव करना पड़ेगा कि उसको जितना टाइम ऊपर जाने में लगा उतना टाइम नीचे आने में लगा। हम बोल दें कि सर जितना लगता है ऊपर जाने में वो सर उतना ही नीचे आने में लगता है। अरे माना मैंने लगता है, प्रूव करो ना भाई, प्रूव करो कि जितना टाइम ऊपर लगा। Mathematically there should be some expression, there should be some kind of equations so that you have to prove first how much time it is taking in moving upward, is the time in taking moving downward. ये सारी कहानी कथा बच्चों मैं वन डी motion के टाइम पर भी बता चुका हूँ, मैंने कोई नई बात नहीं कर रहा हूँ।
वहाँ पर भी कई लोगों ने ऐसी गलती करी थी और करते हैं और करते रहेंगे आगे भी। लेकिन बच्चों unfortunately the method is wrong, the answer is correct, but we are always not towards determining answer, we have to go the right method, our concept should be correct. ठीक है, तो आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि जितना ऊपर जाने में लगा उतना नीचे आने में लगा। तो बच्चों इसलिए मैं ये कहूँगा कि आंसर सही है लेकिन मेथड गलत है। या तो आप प्रूव कर दीजिए या फिर आप कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए हम एक काम करते हैं, जब बॉल ओ से ओ डैश पर पहुँची तो देखिए उसने खूब सारे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चला, इसमें कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है। It has travel long long distance moving from this position to this position. ठीक है, बॉल ने यहाँ से यहाँ आने में खूब सारी डिस्टेंस चली, लेकिन बच्चों बॉल ऊपर गई, ये देखो बॉल ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, फिर नीचे आ गई। मतलब जब ball reaches to, when it reaches to O dash, जब वापस से ओ डैश पर पहुंचेगी बॉल तो उस सिचुएशन में बच्चों उसका जो वाई एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट होगा वो जीरो होगा। समझे, वाई एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, जीरो होगा। कोई कहे अरे सर इतना सारा चली, अरे मैंने कहा भैया बहुत सारा चली, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर मेरे को उतने सारे में मतलब नहीं है, मेरे को उस सारे में मतलब है जो उसने वाई के अलॉन्ग चला। अभी देखिए वाई के अलॉन्ग उसने कितना चला, अगर आप देखें यहाँ से यहाँ तक पहुँची तो उसने वाई के अलॉन्ग ऊपर गई नीचे आई, लेकिन वाई के अलॉन्ग नेट कितना चला, जीरो चला। भाई डिस्प्लेसमेंट का मतलब चली गई लेंथ नहीं होता है, डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है, डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच का गैप। आप जो इक्वेशन ऑफ motion में एस लिखा करते हो, S V square equals to U square plus two A S, या S equals to U T plus half A T square, ठीक है, ये जो इक्वेशन आप लिखते हो S equals to U T plus one by two A into T square, या फिर V square is equals to U square plus two S, in equation में एस क्या है, एस हम जानते हैं, S is not distance, it is displacement, ये डिस्प्लेसमेंट है। ओके, हाँ, अगर कोई बॉडी एक लाइन में जा रही है सीधे सीधे अच्छे बच्चे बनकर, तो हम बोलते हैं कि सर उसका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल है। लेकिन अगर वो एक लाइन में नहीं जा रही, जैसे यहाँ देखो, यहाँ ब-, जो बॉडी है वो अच्छा बच्चा बनकर नहीं जा रही है, वो तो घूमते फिरते जा रही है, तो फिर क्या होगा भैया, फिर जो है, फिर जो है भैया वो जो है आप नहीं लगा सकते, क्योंकि ये डिस्ट-, आपने यहाँ से यहाँ तक चली तो उसने खूब सारा चला, लेकिन बच्चों उसने डिस्टेंस कितनी चली मुझे उससे मतलब नहीं, उसने डिस्प्लेसमेंट कितना चला उससे मुझे मतलब है। वो ऊपर गई नीचे आई और फाइनली जो डिस्प्लेसमेंट आया वो कितना आ गया, जीरो। वाई के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट कितना आ गया, जीरो आ गया। तो वाई के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट जो है बच्चों वो जीरो है, और वाई के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन क्या होगी, U Y T plus one by two A Y into T square, कुछ ये होगी, है ना भाई। ये वाई के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन, और बॉडी जब यहाँ से यहाँ पहुँची तो उसने वाई के अलॉन्ग कितना चला, जीरो चला। चलिए अभी हम एक काम करते हैं, ये तो हमने लगाई वाई के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन। जब बॉल ओ से ओ डैश तक पहुँची तो उसने वाई के अलॉन्ग चला जीरो, और यू वाई कितना, u sine theta और जब बॉल यहाँ से यहाँ पहुँची तो उसको मैंने मान लिया कैपिटल टी, उसको मैंने टाइम कितना मान लिया, कैपिटल टी, जिसमें मैंने बोला ना time of flight, capital T उड्डयन काल कितने टाइम के लिए बॉल एयर में रही, plus one by two A Y कितना, ए वाई जो आएगा बच्चों वो आएगा माइनस जी, ए वाई जो होगा वो कितना होगा माइनस जी, और टाइम कितना टी स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया। अभी देखिए कैपिटल टी टाइम के बाद बॉल यहाँ से यहाँ पहुँच रही है और कैपिटल टी टाइम के बाद बॉल का displacement around the Y axis हो रहा है जीरो, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए तो ये क्या हो जाएगा, कैपिटल टी आपने कॉमन निकाल दिया तो this will become u sine theta minus g t by two is equal to zero, correct. अभी देखिए यहाँ पर से दोनों में से कैपिटल टी मैंने कॉमन निकाला तो ये हो गया u sine theta minus g into t by two. आगे चलते हैं साहब, और आगे चलते हैं, और आगे चलने में हम क्या पा सकते हैं उस बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। चलिए साहब देखिए हम लोग इससे क्या आएगा, ये जो है अभी इन, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, मतलब कैपिटल टी की वैल्यू जीरो है या फिर u sine theta minus g into t की वैल्यू जीरो है, ठीक है ना। कैपिटल टी की वैल्यू, भाई इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो कब होगा, दो क्वांटिटीज का प्रोडक्ट जीरो कब होता है, जब दोनों में से कम से कम कोई एक जीरो हो, हो सकता है दोनों, दोनों जीरो हो, लेकिन कम से कम एक तो जीरो होना चाहिए। अब कैपिटल टी की वैल्यू जीरो तो पॉसिबल नहीं है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो जीरो टाइम में यहाँ से यहाँ पहुँच जाए। Is it possible? क्या जीरो टाइम में बॉल यहाँ से यहाँ पहुँच सकती है? नहीं पहुँच सकती। जीरो टाइम में बॉल यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच सकती बच्चों, क्यों? ऑब्वियसली उसे कितना भी कम समय क्यों ना लगे, लेकिन कुछ तो समय लगेगा। एक बात। दूसरी बात, u sine theta minus g into t by two is equal to zero हो जाएगा। इससे क्या आ जाएगा, माइनस का जाके प्लस हो जाएगा, g t by two is equal to आ जाएगा you sine theta. इससे यदि आप कैपिटल टी की वैल्यू निकालेंगे तो कैपिटल टी की वैल्यू क्या आएगी, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, you will find ये आ जाएगा two sine theta by g, ठीक है। So this is the time after which ball comes to the ground once again, और you can say this is the time interval during which ball remains in air. ये वो टाइम है जिसमें बॉल एयर में रहती है, ये वो टाइम है जिसके बाद में बॉल एयर वापस से ग्राउंड पर आ गई। इस टाइम को हम कहते हैं उड्डयन काल, टाइम ऑफ फ्लाइट। कितने समय के लिए बॉल जमीन में रही, जिसे हम यूजुअली कैपिटल टी साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। मैं एक बार फिर समझा रहा हूं, जब बॉल ओ डैश पर पहुँची बच्चों तो वाई एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्प्लेसमेंट है वो जीरो आ गया, शून्य आ गया, सिफर आ गया। तो ये रखा, टाइम कैपिटल टी मान लिया, इन दोनों में से कैपिटल टी कॉमन निकाला, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो होगा। अब ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, ये जीरो हो नहीं सकता, मतलब ये जीरो होगा, u sine theta minus g into t by two equal to zero, so that minus को इधर ले आइए और टी से सॉल्व कर लीजिए, you will find इतने टाइम के बाद भैया बॉल ने वापस से, अ, ज़मीन पर आ जाना है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर एक काम कर सकते हैं आप कि सपोज कीजिए यदि बॉल को ऊपर जाने में टाइम टी वन लगा, सपोज कीजिए बॉल को नीचे आने में टाइम टी टू लगा, सपोज कीजिए ऊपर जाने में टाइम टी वन लगा और नीचे आने में टाइम टी टू लगा, तो T one plus T two is equal to कितना होगा, कैपिटल टी।
अरे माना मैंने कि बॉल को ऊपर जाने में टाइम टी वन लगा, माना मैंने कि बॉल को नीचे आने में टाइम टी टू लगा, तो T one plus T two equals to कितना हो जाएगा, कैपिटल टी, टोटल टाइम, है ना। और टी वन की वैल्यू कितनी है बच्चों, u sine theta by g plus T two, मतलब नीचे आने में time, this is the time in upward journey, this is the time in downward journey, and capital T you have found is equals to two u sine theta over g. Now you do one thing, you just take this quantity towards right hand side, right hand side पर ले जाओगे भैया तो ये हो जाएगा two u sine theta by g minus u sine theta by g. और जब इसमें से इसको माइनस करेंगे भैया तो two u sine theta by g में से u sine theta by g को माइनस करेंगे, देन यू विल फाइंड ये आएगा u sine theta by g. तो ये आपके पास में क्या आ गया बच्चों, ये आपके पास में आ गया टाइम। इतने टाइम के बाद, इतने टाइम के बाद जो है भैया, इतने टाइम के बाद जो है बॉल जो है वो इतने टाइम के लिए मतलब, अ, डाउनवर्ड जर्नी में रहेगी। भाई ये अपवर्ड जर्नी का टाइम, ये डाउनवर्ड जर्नी का टाइम, ये टोटल जर्नी का टाइम। तो आपने देखा कि डाउनवर्ड जर्नी में भी टाइम उतना ही लग रहा है जितना टाइम उसे अपवर्ड जर्नी में लग रहा है। अपवर्ड जर्नी में कितना टाइम लगा था, u sine theta by g. Downward journey में टाइम कितना लगा, u sine theta by g. तो दोनों टाइम सेम है। यहाँ हम बोल सकते हैं कि हाँ दोनों टाइम सेम है, लेकिन अगर मैं शुरुआत में ये चीज़ लेकर चलता हूँ तो बच्चों को एक कॉन्फिडेंस नहीं रिफ्लेक्ट होता। आप बोल रहे हो ऐसा होगा, होगा तो बेटा फिजिक्स में हम जो है, म, होगा नहीं होता है। हाँ हो, अगर है तो वो क्यों हो रहा है, that is to be proved, आपको वो प्रूव करना पड़ेगा। तो ये हो सकता है कोई टीचर इसको सही मान ले, बट मैं इसको सही नहीं मानूँगा, क्योंकि हमें यहाँ पर ये जानना जरूरी है कि ऐसा क्यों हो रहा है। हम जब कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं, फंडामेंटल्स की बात करते हैं, तो हमें एक एक बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। तो अब आप बोल सकते हो कि yes once you prove this, और ऑब्वियसली जब तुम कैपिटल टी निकाल ही चुके हो तो फिर तुम यहाँ से कैपिटल टी क्यों निकालने जाओगे, ये भी बात सही है, है ना। सो ये आप करके डाउनवर्ड जर्नी का टाइम प्रूव कर सकते हैं। और मैं फिर कहूँ, जैसा हम लोगों ने वन डी motion में भी कहा था कि हम लोग यहाँ पर क्या करा करते हैं, हम लोग एयर के इफेक्ट को नहीं मानते। अगर एयर बह रही है तो एयर जो होती है वो दो तरह के इफेक्ट दिखाती है। एक तो दिखाती है आपको पता है अपथ्रस्ट फोर्स, उत्प्लावन बल। अरे जो पैराशूट वगैरह उतरते हैं तो उनके ऊपर एक अपथ्रस्ट फोर्स लगता है, हम वन डी motion में बात कर चुके हैं इस बारे में। दूसरा होता है एयर ड्रैग, एयर के कारण जो फ्रिक्शन होता है, ऐसे बहुत कम होता है लेकिन होता है, एयर ड्रैग कहा जाता है, एयर फ्रिक्शनल फोर्स, एयर का विस्कस फोर्स। अगर हम उनको काउंट कर लें तो फिर अपवर्ड जर्नी का टाइम और डाउनवर्ड जर्नी का टाइम सेम नहीं होंगे, फिर वो दोनों डिफरेंट होंगे। ये सारी बारे में बात हम वन डी motion में कर चुके हैं, बट फिर भी मैं एक बार वापस से रिमाइंड कर रहा हूँ, ठीक है। सो ये आपके पास में आ गया, ओके। अब हमने देख लिया कितने टाइम के बाद बॉल वापस से जमीन पर आ गई। यहाँ हमें एक और काम करना है, अब हमें निकालना है साहब कि कितनी डिस्टेंस पर जाकर बॉल जमीन से टकराती है। This horizontal distance I want to calculate. ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है बच्चों, इसे हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। I want to calculate the horizontal distance at which ball is falling from the point of the projection. जिस पॉइंट से आपने उसको फेंका था, जिस पॉइंट से आपने उसको, अ, अ, थ्रो किया था, उस पॉइंट से कितने डिस्टेंस पर जाकर बॉल जमीन से टकराती है। और ये जो डिस्टेंस होती है बच्चों, this is the distance which is known as horizontal range. इसे हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज, क्षैतिज परास। ध्यान दीजिएगा, इस डिस्टेंस को हम बोला करते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज, जो कि हम रिप्रेजेंट किया करते हैं कैपिटल आर से। सो हमें कैपिटल आर निकालना है, मतलब कितने टाइम, कितने डिस्टेंस के बाद जमीन पर बॉल पहुंचेगी। So you can do one thing, वही बात फिर मुझे भैया थोड़ा सा आराम करने का मौका दो और खुद से प्रयास, प्रयास करो, ठीक है। मैं तो आराम कर सकता हूँ, आपको आराम नहीं करना है और आपको कैलकुलेट करना है, पर मैं भी आपके साथ में आराम नहीं करूँगा और देखें कि कैसे निकलेगा। चलिए, इसके लिए हम लोग एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन लिखते हैं। तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन जो होगी वो होगी U X T plus half X T square. अरे एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन होगी भैया वो क्या होगी, U X T plus half X T square होगी। और जहां तक you x का सवाल है, सो you x कितना है बच्चों, you cos theta, है ना भाई। आपको ये देखिए, ये जो डिस्टेंस आपको कैलकुलेट करनी है, you can see this is the displacement along X axis, ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग का डिस्प्लेसमेंट है। So I need to apply this equation of motion along X axis. What about u x, it is u cos theta. What about time, ball को यहां से यहां तक, ओ से ओ डैश तक, बॉल को ओ से ओ डैश तक पहुंचने में टाइम कितना लगा, U cos capital T time लगा। इतना टाइम के लिए बॉल एयर में रही ना। अरे बॉल ओ से शुरू हुई, पहुंची कहां पर, ओ डैश तक, तो कितने टाइम के लिए वो एयर में रही, कैपिटल टी टाइम के लिए वो एयर में रही। तो you x की वैल्यू हो गई you cos theta, T की वैल्यू कितनी, capital T plus one by two, और ए एक्स कितना, जीरो, और टी कितना, टी स्क्वायर। अभी ये होगा you cos theta, और जहां तक कैपिटल टी का सवाल है बच्चों, वो आप देख सकते हैं is equal to U sine theta upon g, है ना। कैपिटल टी का जहां तक सवाल था तो वो क्या था, U sine theta, oh sorry sorry sorry, थोड़ी सी गलती कर दी भैया, कैपिटल टी की वैल्यू जो है वो सामने ही लिखी हुई है, मैं थोड़ी सी हल्की सी गलती मिस्टेक कर रहा हूं, और कभी-कभी थोड़ी बहुत गलती होती रहना चाहिए, गलती होती रहती है तो अटेंशन भी थोड़ा सा ज़्यादा कैरी होता है ना। एनीवेज, सो ये जीरो हो गया साहब। ओके, अब ये क्या हो गया, you cos theta, और ये कैपिटल टी की वैल्यू कितनी हो गई, two U sine theta by g, है ना भाई। इतना टाइम के बाद बॉल ओ डैश पर पहुंची, ओके, और ये तो भैया जीरो एक ऐसा हीरो था जिसने इस पूरे एक्सप्रेशन को जीरो बना दिया, ठीक। तो ये आ गया। अच्छा, अब क्या होगा, टू you into you क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा two U square sine theta cos theta upon g. So ये आ गई आपके पास में क्या, horizontal distance. This is that horizontal distance which has been travelled by the ball. और ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होती है बच्चों, इस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को हम कहा करते हैं रेंज, इसे हम कहा करते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज, क्षैतिज परास।
तो हॉरिजॉन्टल रेंज जो आ गई बच्चों वो इतनी आ गई। ओके, अभी यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैं आपको एक काम की बात बताता हूँ। अगर आप, अम, बिगिनर हैं तो आपको एक मैथमेटिक्स की ट्रिग्नोमेट्री की आइडेंटिटी प्रोबेबली नहीं पता होगी। Two sine theta into cos theta, two sine theta into cos theta जो होता है बच्चों वो होता है साइन टू थीटा। ध्यान दीजिएगा, मेडिकल स्टूडेंट्स खास तौर पे जो थोड़ा थोड़ा भागते हैं मैथमेटिक्स से, कई सारे मेडिकल स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो मैथमेटिक्स से थोड़ी सी नफरत रखते हैं बच्चों, लेकिन अगर आपको वाकई में डॉक्टर बनना है तो मैथमेटिक्स से नफरत नहीं, बहुत प्रेम दिखाइए, क्योंकि वही आपको आपकी डॉक्टरी की पायदान तक छोड़कर आएगा। ठीक है, देखिए two into sine theta into cos theta होता है साइन टू थीटा, ये एक महत्वपूर्ण आइडेंटिटी है। सो यहाँ पर जो रेंज आएगी वो क्या आएगी बच्चों, वो रेंज आ जाएगी u square sine two theta upon g. So this is the horizontal distance traveled by the ball. Ball horizontally कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी? बॉल हॉरिजॉन्टली इतनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, कितनी होगी वो? U square sin 2 theta upon g. U क्या? इनिशियल वेलोसिटी, थीटा क्या? उसे दिया गया इनिशियल एंगल। तो इनिशियली यदि उसको you velocity the, initially यदि उसको थीटा एंगल दिया गया, तो वो कितनी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस के बाद जहाँ पर गिरेगी, उसका एक फार्मूला ये है, ये two sine theta cos theta by g ऐसा भी लिख सकते हैं, otherwise two into sine theta into cos theta हो जाएगा sine two theta into u square था, so u square sine two theta upon g. ठीक, मैं एक बार फिर समझा रहा हूँ। देखिए इसको आपने ब्रेक कर लिया, इसको आपने ब्रेक कर लिया कुछ इस तरह से। अगर नहीं समझ में आया हो भैया तो कोई दिक्कत नहीं, समझाने के तो दस तरीके होते हैं, ये डिपेंड करता है किसी को किसी तरीके से, किसी को किसी तरीके से समझ में आता है। This expression can be rewritten in this way and two sine theta into cos theta will become sine two theta, so I can say u square sine two theta upon g. So ये आ गई आपके पास में रेंज, हॉरिजॉन्टल रेंज, क्षैतिज रेंज, क्षैतिज परास जो आ जाएगी बच्चों वो कुछ इतनी आ जाएगी, एक बात। ठीक है, अब यहाँ पर मैं और दो तीन काम की बातें बताता हूँ तुमको। हॉरिजॉन्टल रेंज से संबंधित बहुत काम की बातें हैं, बहुत काम की बातें हैं। कौन कौन सी भाई? पहली बात तो ये कि जो रेंज आई वो थीटा एंगल पर फेंकने पर ये आई। ठीक है, अब यदि कोई हमसे बोले कि रेंज की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, रेंज की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, when this range is maximum, range maximum कब होगी? रेंज मैक्सिमम तब होगी when sine two theta is maximum, जब साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम हो। अरे जब साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी तब रेंज मैक्सिमम होगी। देखिए u for a given velocity, अगर कोई एक, मैं अगर सिंपल सी बात बोलूं कि मैं एक बॉल को मैं थ्रो कर रहा हूं सेम वेलोसिटी से, हर बार मैं उसको सेम वेलोसिटी दे रहा हूं। सपोज मैंने 20 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी पकड़ ली कि मैं बॉल है उसको हर बार 20 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से फेंक रहा हूं, every time, every time I am throwing it with velocity 20 metre per second, 20 metre per second, 20 metre per second. कभी मैंने उसको दस डिग्री के एंगल पे फेंका, कभी उसको मैंने बीस डिग्री के एंगल पे फेंका, कभी उसको मैंने तीस डिग्री के एंगल पे फेंका, कभी उसको चालीस डिग्री के एंगल पे फेंका, वगैरह वगैरह, ठीक है। और मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि रेंज मैक्सिमम कब आ रही है, ठीक है। आपको सिंपली भैया आपको एक बॉल बोल दी जाए कि आपको इस बॉल को थ्रो करना है, ग्राउंड में खड़े हो जाइए और बॉल को थ्रो कीजिए और हर बार उतनी ताकत से फेंकना बॉल को, हर बार, मतलब उतनी ही ताकत, मतलब हर बार आप उतनी ही वेलोसिटी देंगे। एक बार आप उसको दस डिग्री के एंगल पे फेंकते हैं, एक बार पंद्रह पे, एक बार बीस पे, एक बार पच्चीस पे, एक बार तीस पे, एक बार पैंतालीस पे, साठ पे, पचहत्तर पे, वगैरह वगैरह पे। तो आप देखेंगे रेंज मैक्सिमम कब आएगी, हर बार आपने यू तो सेम दिया है, हर बार जी सेम है, सो वेरी क्या कर रहा है, वेरी थीटा कर रहा है। अरे भाई कभी टेन डिग्री पर, कभी पंद्रह डिग्री पर, कभी बीस डिग्री पर थीटा को वेरी कर रहे हो ना। तो साइन टू थीटा जब मैक्सिमम होगा रेंज मैक्सिमम होगी, और साइन टू थीटा की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, साइन टू थीटा की वैल्यू आप जानते हैं मैक्सिमम कितनी होती है, साइन की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम होती है बच्चों प्लस वन। ये जूनियर क्लास में आप प्रूव कर चुके हैं, साइन की वैल्यू मैक्सिमम होती है प्लस वन। ओके, सो और ये कब होता है, ये कब होता है बच्चों, साइन की वैल्यू मैक्सिमम कब होती है, साइन की मैक्सिमम वैल्यू होती कितनी है, वो वन होती है, और कब होती है ये आप जानते हो कितने पर होती है, नाइन्टी डिग्री पर। नाइन्टी डिग्री पर साइन थीटा की वैल्यू होती है वन, कॉस थीटा की वैल्यू होती है जीरो। एज सच मुझे कॉस थीटा से यहाँ पे कोई लेना देना नहीं, जैसे मैंने रिमाइंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बता दिया आपको। अदरवाइज रेंज मैक्सिमम कब होगी बच्चों, जब साइन टू थीटा मैक्सिमम होगा, because every time you are throwing the ball with the very same velocity, U her bar same लिया है, जी सेम लिया है, you are varying theta. Sometime you are throwing it at angle ten degree, at fifteen degree, and twenty degree, at twenty five degree and thirty degree, likewise. So what you find कि रेंज मैक्सिमम कब होगी, जब साइन टू थीटा मैक्सिमम होगा और साइन की वैल्यू मैक्सिमम होती है वन, और वो कब होती है नाइन्टी डिग्री पर। तो अब अगर मैं इन दोनों को कंपेयर कर लूं, यदि मैं इन दोनों की तुलना करूं बच्चों, तो मैं पाऊंगा कि टू थीटा की वैल्यू आ गई नाइन्टी डिग्री और इससे थीटा की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव डिग्री। मतलब यदि मैंने बॉल को पैंतालीस डिग्री के एंगल पर फेंका, यदि मैंने बॉल को पैंतालीस डिग्री के एंगल पर फेंका बच्चों, तो you will find कि रेंज जो आएगी वो मैक्सिमम आएगी। आप क्रिकेट में एक बॉल को लीजिए और बॉल को थ्रो कीजिए, कभी दस पर, कभी पंद्रह पर, कभी बीस पर, कभी पच्चीस पर, कभी तीस पर, कभी पैंतालीस पर, कभी साठ पर, कभी पचहत्तर पर, और आप देखोगे कि रेंज जो आएगी वो मैक्सिमम कब आएगी, पैंतालीस डिग्री पर। मतलब when you are throwing the ball exactly at angle forty five degree with the horizontal, then you will be able to throw the ball at the largest distance possible. सबसे ज्यादा डिस्टेंस पर आप फेंक पाएंगे, कितने पर, पैंतालीस डिग्री के एंगल पे फेंका जाए तो। एक बात, और दूसरी बात मैं बता दूं, रेंज की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी होगी, रेंज की वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी होगी बच्चों, ये you square और साइन टू थीटा की मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, साइन टू थीटा की मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू अभी देखिए आपने वन, सो ये आपके पास में आ गई maximum range. What about the maximum range, you can find the maximum range is U square by G. तो दो प्रश्न बनते हैं, रेंज मैक्सिमम कब आती है सर, पैंतालीस डिग्री पर फेंको, और रेंज मैक्सिमम आती कितनी है तो बच्चों U square by G. So these are the answers. Okay, तो रेंज का जनरलाइज वे में आपने फार्मूला निकाला, ओके, रेंज का आपने जनरलाइज वे में फार्मूला निकाला, एक बात। और दूसरी बात आपने देखी रेंज मैक्सिमम कब आती है, कितनी आती है। अच्छा, इस केस में ये रेंज जो आई आपके पास में, रेंज का जो ये फार्मूला आया आपके पास, आपने क्या करा, ये you velocity से फेंका, कितने एंगल पर, थीटा एंगल पर, थीटा एंगल पर फेंका बच्चों, तो रेंज जो आई ये कितने पर, ये, ये फार्मूला कब लगा आपके पास, जब आपने उसको कितने एंगल पर फेंका था, थीटा एंगल पर। जब आपने उसको थीटा एंगल पर फेंका था तब रेंज का फार्मूला ये आया था, ठीक है। जब आपने उसको थीटा एंगल पर फेंका था तो रेंज का फार्मूला आया था U square sine two theta upon g. अब अगर मान लीजिए आप उसको थीटा नहीं, उसको यदि आप 90 माइनस थीटा एंगल पर फेंकें, सपोज कीजिए पहली बार 10 डिग्री पे फेंका था, अब 90 माइनस 10 मतलब कितना, 80 डिग्री, 80 डिग्री पे फेंका, तो रेंज क्या आएगी जरा गौर कीजिए, यू स्क्वायर साइन 2 और ये क्या 90 माइनस थीटा अपॉन कितना, जी, ठीक है। ये हो गया कुछ हमारे पास। अरे भाई पहली बार मैंने उसे थीटा एंगल पर फेंका, दूसरी बार मैंने उसे 90 माइनस थीटा एंगल पर फेंका, तो थीटा एंगल पर फेंकने पर रेंज इतनी आई, 90 माइनस थीटा एंगल पर रेंज इतनी आई। भाई इधर थीटा था तो इधर, अभी थीटा एंगल पर फेंका था ना, है ना, थीटा एंगल पर फेंका था तो रेंज की वैल्यू इतनी आई थी, इसको मैंने आर से लिखा था, ठीक है। अभी उसको मैंने सबस्क्रिप्ट लगा दिया तो आर थीटा मतलब ये हो गया कि जब when projectile is projected at angle theta with horizontal, ठीक भैया। और जब मैं 90 माइनस थीटा पे फेंकता हूँ तो ये कुछ हो जाएगा। अब चलिए साहब मैं क्या करता हूँ, अभी मैं एक काम करता हूँ, इस 2 का अंदर गुणा करता हूँ। जब मैं इस 2 का अंदर गुणा करूँगा तो ये हो जाएगा 180 डिग्री माइनस टू थीटा और अपॉन कितना, जी, करेक्ट। भाई 2 का 90 में मल्टीप्लाई कर दोगे तो 180 बन जाएगा और 2 का थीटा में मल्टीप्लाई कर दोगे तो 2 थीटा हो जाएगा अपॉन जी। अभी यहाँ पर बहुत काम की बात मैं बता रहा हूँ बच्चों, क्या होता है जरा समझिए। 180 माइनस टू थीटा, आप लोग जूनियर क्लास में पढ़ चुके हैं, आप लोगों ने ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा है कि sine 90 minus theta, sine 90 minus theta होता है, sorry sorry sorry, sine 90 minus theta होता है cos sine theta, cos theta. छोटी क्लास में पढ़ा आप लोगों ने, बाकायदा प्रूव भी किया होगा। In fact sine 90 minus theta क्या होता है, कॉस थीटा। अभी मैं आपको एक लगे हाथों बता दूं कि साइन 180 माइनस थीटा होता है साइन थीटा। यदि साइन 90 माइनस थीटा करेंगे तो साइन 90 माइनस थीटा की वैल्यू होती है बच्चों कॉस थीटा, और साइन 180 माइनस थीटा की वैल्यू होती है साइन थीटा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी साइन थीटा। सो उसी आधार पर यहाँ पर जरा गौर कीजिए, ये क्या हो जाएगा, साइन 180 माइनस टू थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, थीटा। अरे भैया साइन 90 माइनस थीटा होता है साइन कॉस थीटा, ये तो आप जानते थे। मैंने यहाँ पर एक नई बात बताई है, अगर आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ ली है तो एक अलग बात है, अगर नहीं पढ़ी है तो मुझे ये बताना जरूरी है, इसीलिए मैं बता रहा हूँ, ओके। और ऑब्वियसली बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने नहीं पढ़ी होगी, इसीलिए मुझे ये बात को स्ट्रेस देना पड़ रहा है।
क्योंकि ये जो चैप्टर है बिल्कुल बिगिनिंग वाले चैप्टर्स में आता है और ट्रिग्नोमेट्री तक पहुँचने में थोड़ा सा हमें समय लगता है। Anyways sine one eighty minus theta होता है साइन थीटा, तो sine one eighty minus two theta क्या होगा, साइन टू थीटा। तो ये आपके पास में हो गया। सो ये आपके पास में रेंज आ गई। ये रेंज कब आई बच्चों, जब 90 माइनस थीटा पे फेंका था। और जरा इधर देखिए और फिर इधर देखिए, जरा इसको देखिए फिर इसको देखिए और एक बार फिर से देख लीजिए, फिर से इसको देख लीजिए। बहुत सारी दूसरी दूसरी चीज़ें तो आप देखते होंगे, पर अभी यहाँ पर इन दोनों को जरा देखिए और क्या पाते हैं कि जो ये है उसी की डुप्लीकेट कॉपी ये है। ठीक है, ये दोनों ट्विंस आपको दिखाई दे रहे हैं, एक ये और एक ये, डिट्टो सेम है। और ये वाली रेंज आपने तब लिखी थी बच्चों जब रेंज 90 माइनस थीटा था, और ये वाली कब थी जब थीटा था। मतलब मैं कह सकता हूँ कि थीटा एंगल पे फेंकें या 90 माइनस थीटा एंगल फेंकें, दोनों बार जो रेंज आएगी बच्चों वो सेम आएगी। Whether you throw the projectile at angle theta और you throw the projectile at angle 90 minus theta, आप दोनों बार में से कभी भी देख लीजिए जो रेंज आएगी, जो क्षैतिज परास आएगी वो सेम आएगी। कहने का मतलब ये देखिए, मैं फिर बोल रहा हूँ, देखिए जब मैंने ये वाली रेंज अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने प्रूव करा, अभी हमने बकायदा ये फार्मूला प्रूव करा कि रेंज इतनी आ रही है, तो ये कब किया था, जब आपने थीटा एंगल फेंका था, है ना, इसी तरह से किया था। तब हमने इस थीटा पे इतना स्ट्रेस नहीं दिया था, लेकिन अब मुझे इसको स्ट्रेस देना पड़ रहा है, पर हमने फेंका तो थीटा पे ही था, भले हमने स्ट्रेस दिया था या नहीं दिया था। थीटा एंगल फेंका था तो रेंज ये आई थी। अब अगर मैं 90 माइनस थीटा पे कर दूं तो जब यहाँ थीटा था बच्चों तो यहाँ थीटा था, जब मैं यहाँ 90 माइनस थीटा करूँगा तो यहाँ भी थीटा की जगह 90 माइनस थीटा लिखूंगा, 2 का 90 मल्टीप्लाई करूंगा 182 का थीटा मल्टीप्लाई करूंगा 2 थीटा, और साइन 180 माइनस थीटा कितना होगा, sine theta. Sine 180 minus theta क्या होगा बच्चों, साइन थीटा। सो ये आपके पास में रेंज आ जाएगी। तो रेंज जो आ जाएगी बच्चों वो उतनी की उतनी आ रही है जितनी थीटा एंगल फेंकने पे आई थी। तो जितना थीटा एंगल पर फेंकने पर रेंज आई थी उतनी ही 90 माइनस थीटा पर फेंकने पर आ रही है। मतलब ये है कि देखिए यदि आप 10 डिग्री के एंगल पर फेंकें या 90 माइनस 10 यानी कितना 80 डिग्री, दोनों बार रेंज सेम आएगी। आप 10 डिग्री पे फेंकें या 90 माइनस 10 डिग्री पर, दोनों बार रेंज सेम आएगी, है ना। आप मान लीजिए 15 डिग्री पर फेंकें या 90 माइनस 15 यानी कितने पर, 75 डिग्री पर फेंकें, दोनों केस में रेंज सेम आएगी। अगर आप 20 डिग्री पर फेंकें या 90 माइनस 20 डिग्री यानी 70 डिग्री पर फेंकें, दोनों केस में रेंज सेम आएगी। कहने का मतलब यह है कि अगर कोई दो एंगल ऐसे हैं बच्चों, कोई दो एंगल ऐसे हैं जिनका सम, जिनका सम जो है, जिनका सम जो है वो कितना हो 90 डिग्री, तो उन पर रेंज सेम आती है। मतलब यो यदि आप 5 डिग्री पर फेंकें या 85 डिग्री पर, यदि आप 30 डिग्री पर फेंकें या 60 डिग्री पर, यदि आप 25 डिग्री पर फेंकें या 55 डिग्री पर, हर बार जो रेंज आएगी वो क्या आएगी, सेम आएगी। ठीक है, इन दोनों का सम मेरे ख्याल से कितना हो रहा है, इन दोनों का सम नहीं हो रहा है, ये लीजिए 65 कर लीजिए। ठीक है, अब हो गया, ठीक। चलिए साहब, हर बार रेंज सेम आएगी। मतलब अगर कोई दो एंगल्स ऐसे हैं जिनका सम अगर 90 डिग्री है तो दोनों पर रेंज सेम आती है। ओके, यदि इसी तरह से क्वेश्चन बना करता है, एक बड़ा पॉपुलर सा क्वेश्चन है कि हर बुक में मिल जाएगा आपको कि एक बार एक प्रोजेक्टाइल को 45 प्लस थीटा पे फेंका और एक बार 45 माइनस थीटा पे फेंका, बताइए दोनों केस में रेंज का रेशो क्या आएगा। ठीक है, एक गैलीलियो का एक्सपेरिमेंट होता है, वो कुछ क्वेश्चन उसके ऊपर बना करता है कि गैलीलियो ने भैया एक बार प्रोजेक्टाइल को पैंतालीस प्लस थीटा एंगल फेंका और एक बार पैंतालीस माइनस थीटा एंगल बता फेंका और दोनों केस में जो रेंज आई वो आर वन are to आई, और बताइए साहब इन दोनों का रेशो क्या होगा। ठीक है, तो हम बुद्धू बनकर दोनों को कैलकुलेट करें फिर निकालें, अरे काय का दिमाग लगाओ, सिंपल, दोनों का सम कितना रे, थीटा से थीटा कैंसल, दोनों का सम हो जाएगा 90 और दोनों का सम 90, मतलब दोनों केस में रेंज सेम और दोनों केस में रेंज सेम, तो रेशो वन is to one आ जाएगा। ठीक, तो ये आपके पास में भैया रेंज का रेशो आ गया इस तरह से। तो आपने देखा कि अगर प्रोजेक्टाइल को आपने फेंका और अगर दोनों एंगल्स का सम 90 है तो प्रोजेक्टाइल की जो रेंज आएगी दोनों केस में वो सेम आएगी, एक बात। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं जो है बच्चों, यहाँ पर पैंतालीस डिग्री के एंगल फेंको तो रेंज जो आएगी वो आएगी किसके बराबर, मैक्सिमम रेंज आएगी। ठीक है, अच्छा एक और बात बता देता हूँ, एक बार आपने थीटा एंगल पे फेंका, एक बार आपने थीटा एंगल पे फेंका और रेंज आई आर, ठीक, और एक बार 90 माइनस थीटा पे फेंका, 90 माइनस थीटा फेंका और रेंज आई आर, एक बार थीटा एंगल फेंका रेंज आई आर, 90 माइनस थीटा फेंका रेंज आई आर. और पहले केस में यदि टाइम टी वन है, दूसरे केस में टाइम टी टू है, पहले केस में जो टाइम ऑफ फ्लाइट है वो कितना बच्चों टी वन, दूसरे केस में जो टाइम ऑफ फ्लाइट है कितना बच्चों टी टू। तो आप प्रूव कर सकते हो जो आर होगा वो टी वन और टी टू के प्रोडक्ट के प्रोपोर्शनल होगा। ये काम मैं आपको दे रहा हूँ, ये आपने करना है। मैं क्या बोल रहा हूँ सुनिएगा। A projectile is projected at two different angles of projection. Question ऐसा कुछ है आपको लगभग सभी पुस्तकों में मिल जाएगा। Projectile is projected at two different angles of projection such that range in both the situation is r and time of flight in both the situations are t1 and t2 respectively. Prove करिए ये, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको ये क्वेश्चन में सिर्फ तीन चीज़ें दी हैं, तो इतना खोपड़ी आप लगा सकते हो कि दोनों केस में रेंज सेम कैसे आएगी, दोनों केस में रेंज सेम ऐसे आएगी कि एक बार आपने उसको थीटा एंगल फेंका और एक बार 90 माइनस थीटा फेंका। क्वेश्चन में आपको मेंशन नहीं करेंगे कि एक बार थीटा एंगल फेंका और एक बार 90 माइनस थीटा फेंका। ये आपको खोपड़ी लगाने का है कि अरे यार प्रोजेक्टाइल को दो डिफरेंट एंगल पे फेंक रही है और दोनों केस में जो रेंज आ रही है वो सेम आ रही है। सर ने बताया था कि ऐसा तब होता है जब एक बार उसको थीटा एंगल पे और दूसरी बार उसको 90 माइनस थीटा फेंको। तो आप बस थोड़ा सा मैथमेटिक्स लगाइएगा और आप करिएगा। और आपको हिदायत दे रहा हूं कि आपको करना है अगर आप वाकई में एक ईमानदार विद्यार्थी हैं और अपने करियर, अपने भविष्य की चिंता करते हैं तो। ठीक है, मैं नहीं कराऊंगा आपको भैया, ये आपको ट्राई करना है, पहली बात। ओके, अब दूसरी बात यहाँ पर हम एक और कर लेते हैं। चलिए, हमने सारी क्वांटिटीज निकाली, हमने रेंज निकाली, हमने टाइम ऑफ फ्लाइट निकाला, हमने मैक्सिमम हाइट निकाली। हम एक काम और कर लेते हैं, जब बॉल वापस से ज़मीन पर पहुंचती है, जब बॉल वापस से ज़मीन पर पहुंचती है तो उसके मोमेंटम में चेंज कितना आएगा, उसके मोमेंटम, मोमेंटम को आप जानते होंगे, छोटी क्लास में आप पढ़ चुके हैं, मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। अभी एक और टर्म आप पढ़ेंगे एंगुलर मोमेंटम, मोमेंटम जिसको हम पी से रिप्रेजेंट करते हैं। और मैं आपसे अगर बोलूं कि मोमेंटम में चेंज कितना आएगा वो आपको निकालना है, तो कैसे निकालेंगे वो आप उसके लिए खुद से एक बार ट्राई कर सकते हैं कि मोमेंटम में चेंज कितना आएगा। सपोज कीजिए जो हमने उसको इनिशियली मोमेंटम दिया, सपोज कीजिए इनिशियल मोमेंटम जो दिया वो पी दिया, momentum is a vector quantity, ठीक है, और थीटा एंगल फेंका। आपको क्वेश्चन में सिर्फ दो वैल्यूज दिए कि आपने उसको इनिशियल मोमेंटम पी दिया और इनिशियल एंगल थीटा दिया, तो जब वापस से बॉल जमीन से टकराती है तो मोमेंटम में संवेग में परिवर्तन कितना आएगा, that what you have to calculate. So you people are advised to keep this video on pause and try yourself and then verify whether the answer given by you and the method given by you is correct और रॉन्ग, ठीक है। तो एक बार ट्राई कीजिए। चलिए अगर हम करेंगे तो कैसे करेंगे भाई, मैं आपको बता दूं यहाँ पर क्या होगा। अब यहाँ पर बहुत से लोगों ने जब प्रयास करते हैं तो बोलते हैं अरे यार सर जितनी वेलोसिटी से सर यहाँ फेंकोगे ना सर उतनी वेलोसिटी से बॉल जमीन से टकराएगी, सर जितनी वेलोसिटी से आप फेंकते हो ना उतनी वेलोसिटी से जमीन से टकराती है, सर दोनों वेलोसिटी सेम है, सर दोनों मोमेंटम सेम होंगे, सर दोनों मोमेंटम सेम होंगे, सर मोमेंटम में चेंज जीरो आएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलता हूं, आप में से कुछ लोगों ने जरूर ऐसा किया होगा, तय बात है कि सर जितनी वेलोसिटी से फेंका उतनी वेलोसिटी से टकराएगी तो मोमेंटम में चेंज जीरो आएगा। अरे बेटा ये प्रूव करो कि जितनी वेलोसिटी से फेंका था उतनी वेलोसिटी से टकराए, पहली बात, ठीक है। पहले तो ये प्रूव करो कि जितनी वेलोसिटी से फेंका उतनी, क्योंकि यहाँ मन की बात नहीं चलती कि मेरा मन ये बोल रहा है। अरे तुम्हारा मन क्या बोल रहा है उससे एग्जामिनर के मन को कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे मन और उसके मन में बहुत अंतर है बेटा, तो मन से नहीं दिमाग से सोचो। दिल से सोचने वाले और मन से सोचने वाले हमेशा फ्लॉप हो जाते हैं, ठीक है। अभी हम यहाँ, यहाँ पर जो सोचेंगे वो अपने भेजे का इस्तेमाल करेंगे, हम देखेंगे कि हम इस्तेमाल करें हमारा दिमाग, ठीक। चलिए साहब अभी कैसे करेंगे, हम एक काम करते हैं, हमने, अ, जो है साहब यहाँ पर देखिए जो you x थी वो कितनी थी, you cos theta, ठीक है, और जो यू वाई थी वो कितनी, you sine theta. मैं आपको फिर बोल रहा हूं, मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, बार बार कह रहा हूं कि जब भी कभी कोई बॉडी two dimensional motion में चलती है ना बच्चों, you resolve its motion to mutual perpendicular direction and thereafter move ahead. Directly कभी काम नहीं करने का, दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ब्रेक करो, ये you x और ये यू वाई, ठीक है। अभी आप, अब आप निकालिए P I X. P I X मतलब मोमेंटम अलोंग एक्स एक्सिस। पहली बात तो मोमेंटम आपको पता होना चाहिए, अगर आपको मोमेंटम ही नहीं पता भाई मोमेंटम क्या होता है, product of mass and velocity. Momentum जो होता है वो मास पर डिपेंड करता है, depends upon velocity and it is the product of mass and velocity both. ये आप छोटी क्लास में पढ़ चुके हैं। तो अगर मैं एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में इनिशियल मोमेंटम निकालूं तो वो होगा बच्चों M U X. X axis की डायरेक्शन का मोमेंटम क्या होगा, एम इंटू you x, और ये क्या एम, और you x कितना, you cos theta.
ये हो जाएगा u cos theta. ये आपने मोमेंटम निकाला अलोंग एक्स एक्सिस, और कब? इनिशियल, प्रारंभिक। भाई you x होगा ये, तो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन का इनिशियल मोमेंटम क्या होगा? M इंटू you x, और एम इंटू you x की वैल्यू कितनी? U cos theta. सो मैं फिर बोल रहा हूँ, what is this? It is momentum along X axis initially. What about, uh, momentum along y axis initially? It is m u y. M u y कितना होगा बच्चों? ये होगा m into u y कितना था इनिशियली? U sin theta. ठीक है, so this is the initial momentum along x axis, this is the initial momentum along y axis. अभी आपको क्या निकालना है? अभी आपको फाइनल मोमेंटम निकालना है। तो फाइनल मोमेंटम कैसे निकालोगे? पहले we x निकालो, और we x क्या होगा? U x plus a x t, और you x कितना? U cos theta, A x कितना? जीरो, इंटू टाइम कितना लगा? बॉल जब यहाँ से यहाँ पहुंचे तो बॉल को टाइम कितना लगा? Capital T. सो ये कितना आया? ये you cos theta आया, और ये आना भी था, आना भी था, वैसा का वैसे ही आना था, क्योंकि हम ये बहुत बार बोल चुके हैं कि एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो था, इसलिए एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। ठीक है, ये हो गया। अभी हम बात करते हैं वी वाई की। तो वी वाई कितना बच्चों? वी वाई होगा U Y plus A Y into T. V Y होगा कितना? U Y plus A Y into T. एक बात हो गई ये, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जो वी वाई है वो कितना है? वी वाई है यहाँ पर you sine theta, और ए वाई का जहाँ तक सवाल है तो वो माइनस जी है, और यहाँ से यहाँ तक बॉल को टाइम कितना लगा? बॉल को लगा टाइम टी। ठीक, अब ये देखिए ये u sine theta minus g into ये कितना? Two u sine theta upon g, correct. ये you sine theta हो गया, ये जी हो गया, और कैपिटल टी की वैल्यू कितनी? Two u sine theta upon g, और जी से जी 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 हो गए। ठीक है भैया, तो ये कितना बचेगा? ये बचेगा u sine theta minus two u sine theta, और you sine theta में से टू you sine theta जाएगा तो बचेगा minus u sine theta. So this is finally velocity along y axis. This is the final velocity along x axis just before striking the ground. जमीन पर पहुंचने से पहले, जमीन पर पहुंचने से पहले एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में वेलोसिटी इतनी हो गई, वाई एक्सिस की डायरेक्शन में इतनी हो गई। सो अब, अब मैं निकालता हूं एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में फाइनल मोमेंटम। एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में जो फाइनल मोमेंटम है वो बच्चों कितना है? एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में फाइनल मोमेंटम आएगा बच्चों कितना? एम इंटू we x. भाई मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी, और फाइनल निकालना है तो फाइनल वाली वेलोसिटी, और मास में तो भैया कोई चेंज आने का नहीं है। सो ये कितना हो जाएगा? एम you cos theta. क्यों? क्योंकि we x की वैल्यू कितनी है? You cos theta. चलिए साहब, और अब final momentum along y axis, तो ये हो जाएगा एम वी वाई, और ये एम वी वाई की वैल्यू कितनी? वी वाई की वैल्यू कितनी है बच्चों? Minus u sine theta.
ठीक है। सो ये आपके पास में देखिए, ये final momentum along X axis आया, ये final momentum along Y axis आया, आया ये final momentum along X axis, ये final momentum along Y axis. अभी मेरे को मोमेंटम में चेंज निकालना है, तो मैंने क्या करा, मैंने, मैंने मोमेंटम में चेंज निकाला along X axis. Along X axis momentum में चेंज निकालूं तो मोमेंटम में चेंज अलोंग एक्स एक्सिस क्या होगा, final momentum minus initial momentum. अरे चेंज को तुम डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हो, ये तो तुम जानते हो ना भैया। तो देखो अगर मुझे एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में मोमेंटम चेंज निकालना है तो final momentum along X axis minus initial momentum along X axis. भाई चेंज क्या होता है, final minus initial, simple, final initial. अभी देखिए ये कितना है फाइनल, देखिए जरा फाइनल कितना है, final momentum along X axis कितना आया, एम यू कॉस थीटा, और इनिशियल मोमेंटम कितना आया, M U cos theta, M U cos theta. Initial भी देखिए एम यू कॉस थीटा था, है ना, इनिशियल भी एम यू कॉस थीटा था और फाइनल भी एम यू कॉस थीटा है, दोनों खटाखट कैंसल। और फाइनली देखो तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग मोमेंटम में चेंज कितने का आया, जीरो आया, शून्य आया, ठीक है। और अब मैं निकालता हूँ मोमेंटम में change along Y axis, so ये हो जाएगा final momentum along Y minus initial momentum along Y. This is the final momentum along Y, this is the initial. और फाइनल को जरा देखो तो फाइनल भैया ये माइनस आ जाने के कारण ये हो जाएगा minus M U sine theta, और इनिशियल कितना था, एम यू साइन थीटा। इन दोनों का डिफरेंस निकालो तो ये माइनस ये माइनस दोनों कुल मिलाकर कितना हो जाएगा, minus two M U sine theta. So this is change in momentum along Y axis. This is the change in momentum along Y axis. ये मोमेंटम में चेंज आ गया वाई एक्सिस के अलॉन्ग और ये मोमेंटम में चेंज आ गया अलॉन्ग एक्स एक्सिस। अब आपको टोटल चेंज निकालना है, तो टोटल कैसे निकालोगे, सिंपल सा काम, delta P is equals to कितना, under the root of delta P X square plus delta P Y square. हमेशा हम यही घिसा पिटा तो काम करते हैं, जब भी हमें निकालना होता है तो हम एक्स का कंपोनेंट वाई का कंपोनेंट निकालते हैं। और जरा देखिए एक्स का कंपोनेंट कितना है, एक्स के कंपोनेंट में चेंज कितने का आया, कोई चेंज नहीं आया। वाई के कंपोनेंट में कितने का चेंज आया, वाई के कंपोनेंट में two M U sine theta का चेंज आया, ठीक है। अभी आप क्या कर देंगे, ये जीरो है और इसका स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो माइनस साइन हट जाएगा और उसको फिर अभी देखिए ये स्क्वायर है और स्क्वायर करने के बाद में रूट भी है, तो कुल मिलाकर कितना आ गया, ये आ गया two M U sine theta. कितना आ गया ये, ये आ गया two M U sine theta. भाई क्या करा आपने, देखिए एक्स वाला कितना था, जीरो था, और वाई वाला कितना था, minus two M U sine theta था, तो ये स्क्वायर किया और रूट हट गया <clears throat> तो two M U sine theta आ जाएगा। तो ये मोमेंटम में चेंज आ गया। मतलब अगर मैंने किसी प्रोजेक्टाइल को एंगल थीटा पे फेंका और इनिशियल मोमेंटम पी दिया तो मोमेंटम में चेंज इतना आएगा। लेकिन जैसा मैंने थोड़ी देर पहले काइनेटिक एनर्जी में भी कहा था कि चूँकि मुझे क्वेश्चन में पी और थीटा दिए हैं, so answer should be in terms of P and theta only. तो कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए डेल्टा पी की वैल्यू कितनी आ गई, डेल्टा पी की वैल्यू आ गई बच्चों two M u sine theta. मेरे पास यहाँ जगह नहीं बची है, आपको क्लियर दिख भी नहीं पाएगा, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ two m u sine theta और एम इंटू यू। भाई एम क्या है, उसका मास, और यू क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, और इनिशियल मोमेंटम क्या होगा, उसका mass into initial velocity. So I can say this m into u will be initial velocity. So this is the correct answer that if a projectile is projected at angle theta, uh, with the initial momentum p, then change in momentum after striking the ground will be 2p sin theta. ठीक, तो ये आपके पास में मोमेंटम में चेंज आ गया। ठीक, मैं एक बार फिर समझा देता हूं। देखिए एक बात बिल्कुल कंठस्थ कर लीजिए आप, when an object is moving in planar motion, two dimensional motion, बार बार यही गलती करते हैं कि हम लोग डायरेक्ट निकालने जाते हैं। तो हम लोग देखिए जितना मोमेंटम मैंने शुरू में दिया मैं उसको रिजॉल्व कर लूं, क्योंकि यहाँ पर मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, जैसे जैसे वेलोसिटी चेंज होगी वैसे वैसे मोमेंटम में भी चेंजेस आएंगे। सो आप यूं समझिए कि मोमेंटम में चेंज आ रहे हैं तो आप पहले एक्स के अलॉन्ग इनिशियल वेलोसिटी, एक्स के along final velocity, sorry x के अलॉन्ग इनिशियल, वाई के अलॉन्ग इनिशियल, एक्स के अलॉन्ग इनिशियल मोमेंटम, एक्स के अलॉन्ग, वाई के अलॉन्ग इनिशियल मोमेंटम, फिर वाई के अलॉन्ग हमने हमने फाइनल वेलोसिटीज निकाली एक्स के अलॉन्ग, वाई के अलॉन्ग, और फिर फाइनल मोमेंटम निकाला एक्स के अलॉन्ग, वाई के अलॉन्ग, फिर एक्स के अलॉन्ग मोमेंटम में चेंज, वाई के अलॉन्ग मोमेंटम में चेंज, टोटल चेंज हमेशा ऐसे ही निकलता है। ये निकल गया साहब। ऐसे ही काम कीजिए, हमेशा उसको दो म्यूचुअल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ब्रेक कीजिए, आपके प्रश्न के गलत होने की संभावना नहीं है। ये बात आप बिल्कुल दिमाग में बिठा लीजिए अच्छी तरीके से, क्योंकि बार-बार हम लोग वही गलती करते हैं कि सर जितनी वेलोसिटी से शुरू में फेंका था उतनी वेलोसिटी से बाद में गिरेगा, गिरेगा, पर प्रूव करो। अभी प्रूव करें अगर अपन तो कैसे करेंगे मैं वो भी बता देता हूं। देखिए यहां पर क्या होगा साहब, इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, इनिशियल वेलोसिटी अगर देखी जाए तो इनिशियल वेलोसिटी तो u थी, और जिसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, मैं यहाँ पे मिटाता हूँ इसको, और मैं ये भी प्रूव कर देता हूँ कि चलिए साहब जितनी वेलोसिटी से आपने उसको शुरू में फेंका था, आपने शुरू में उसको कितनी वेलोसिटी से फेंका था, u velocity से, है ना, शुरू में तो आपने उसको u velocity से फेंका था, और अगर फाइनल वेलोसिटी निकालनी है तो फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, under the root of v x square plus v y square. भाई किसी भी मूवमेंट पर अगर वेलोसिटी आपको निकालने की है तो एक्स का कंपोनेंट का स्क्वायर और वाई के कंपोनेंट का स्क्वायर, और we x का जहां तक सवाल है बच्चों तो वो क्या है, u cos theta, और जहां तक वी वाई का सवाल है तो वो क्या है बच्चों, माइनस you sine theta. और ये क्या होगा अभी देखिए, तो ये क्या होगा, इन दोनों में से यदि देखा जाए तो ये u square cos square theta है और ये u square sine square theta है, ठीक है। इन दोनों में से you square common निकल आएगा, इन दोनों में से जब you square को आप कॉमन निकाल आएंगे तो ये कॉस स्क्वायर और ये हो जाएगा cos square theta plus sine square theta.
ठीक है। और cos square plus theta plus sine square theta तो आप बचपन से जानते हैं वो होता है one. So this will become under the root of u square into one, so that I can say it is u, correct. ये यू आ गई। देखिए इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, यू, फाइनल वेलोसिटी निकालनी है, ऐसे निकालेंगे, स्क्वायर करेंगे, सम करेंगे, यू स्क्वायर कॉमन निकालेंगे, cos square plus sine square होता है वन, स्क्वायर रूट लेंगे यू। अरे उतनी ही वेलोसिटी आई जितनी वेलोसिटी शुरू में थी, बिल्कुल सही बात है। विथ how much, आपने, आपने वन डी motion में भी देखा था कि जितनी वेलोसिटी से फेंकते थे जमीन से टकराते समय भी उतनी वेलोसिटी होती थी। आपने जितनी वेलोसिटी से फेंका जमीन से टकराते से भी उतनी ही वेलोसिटी होती थी। लेकिन बच्चों, लेकिन, लेकिन वेलोसिटी तो जितनी आपकी शुरू में थी उतनी फाइनली भी बेटा, तो मोमेंटम भी दोनों के बराबर होंगे, इसमें भी कोई ब-, दो मत नहीं है। लेकिन बच्चों जो वेलोसिटी है, जो मोमेंटम है, वो वेक्टर क्वांटिटी है। आप जरा गौर कीजिए, इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल मोमेंटम इस डायरेक्शन में थे और फाइनल मोमेंटम, फाइनल वेलोसिटी, ये फाइनल वेलोसिटी है, ये फाइनल मोमेंटम है, इस डायरेक्शन में है और डायरेक्शन चेंज हो गई। और ये तो मैं बहुतों बार बोल चुका हूँ आपको कि वेक्टर क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटी होती है जिसके मैग्नीट्यूड में चेंज आ जाए या डायरेक्शन में चेंज आ जाए। अगर दोनों में से किसी में भी चेंज आ जाएगा तो जो है बच्चों क्या होगा उस केस में, उसके जो, अ, वैल्यू है उसमें चेंज आ जाएगा। मैंने माना वैल्यू में कोई चेंज नहीं आया। देखिए जितनी वेलोसिटी आपने शुरू में दी थी ना, फाइनली वेलोसिटी भी उतनी जा रही है, फाइनल वेलोसिटी भी उतनी की उतनी ही आ रही है। जितना मोमेंटम शुरू में था ना, फाइनली भी मोमेंटम उतना है। लेकिन बच्चों पहले डायरेक्शन ऐसी थी, अब डायरेक्शन ऐसी है और डायरेक्शन चेंज हो जाएगी भैया तो मोमेंटम में भी चेंज आ जाएगा। तो ये एक बात हमने काम की करी। आगे की एक और बात मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर। चलिए ये तो हम लोगों ने कर ली। हम एक काम करते हैं, फार्मूलों को एक बार एनालिस कर ले तो थोड़ा सा ठीक रहेगा। देखिए आपने क्या देखा projectile motion में, आपने देखा you cos theta, और ये क्या देखा आपने u y u sine theta, ठीक है। आपने क्या देखा ए एक्स की वैल्यू कितनी थी, जीरो। आपने ए वाई की वैल्यू कितनी देखी, माइनस जी, है ना। और उससे हमने जो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी देखी वो क्या देखी, y equals to x tan theta minus g x square over two u square cos square theta, जो कि जो कि पैराबोलिकल इक्वेशन है। और इसीलिए हम बोला करते हैं कि जो प्रोजेक्टाइल का पाथ होता है वो भी कैसा होता है, पैराबोलिकल होता है, परवलयाकार होता है, ठीक है। ये बहुत काम की बात है। उसके बाद में आपने देखा कि जो मैक्सिमम हाइट थी वो कितनी आ गई, u square sine square theta upon two g, ठीक है। आपने देखा जो टाइम ऑफ फ्लाइट आया वो कितना आया, two u sine theta upon g, ठीक है। और आपने जो रेंज निकाली वो क्या आई, two u square sine square theta sine theta cos theta upon g, ठीक है। या फिर इसको आप क्या लिख सकते थे, इसे आप लिख सकते थे u square sine two theta upon g, ठीक है, ये हमारे पास में सारी बातें आई। और हमने देखा कि अगर इनिशियली हमने उसको के काइनेटिक एनर्जी से फेंका तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जाकर काइनेटिक एनर्जी जो हो जाती है वो के कॉस स्क्वायर थीटा हो जाती है। अगर मैंने इनिशियली पी मोमेंटम दिया तो मोमेंटम में जो चेंज आएगा बच्चों वो टू पी साइन थीटा आएगा। ये सारी बातें हम लोग अभी हम लोगों ने पढ़ी हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने कुछ काम करे। मैं इसमें थोड़ी सी, अ, एक दो बातें बता देता हूँ आपको फिर से। अगर आपने थीटा एंगल पर फेंका या नाइन्टी माइनस थीटा पे, मतलब कुल मिलाकर ऐसे दो एंगल जिनका सम नाइन्टी डिग्री उन पर रेंज सेम होती है। अगर फोर्टी फाइव डिग्री के एंगल पर फेंका तो रेंज मैक्सिमम आती है, ठीक है। तो ये सब बारे में हम लोगों ने बात करी। मैं यहाँ पर एक दो आपको काम की बातें और बता देता हूँ बच्चों कि देखिए ये जो हमने बात करी projectile motion के बारे में बात करी, इसमें बॉडी पर सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा था, वो था ग्रेविटेशन का, केवल और केवल ग्रेविटेशन का। उसी से रिलेटेड मैं एक बात, दो तीन आपको काम की बातें बताता हूँ। अगर कभी किसी बॉडी पर, इसमें पहला केस समझिएगा, अगर कभी किसी ऑब्जेक्ट पर जो फोर्स लग रहा है, अगर किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स जो लग रहा है बच्चों वो वेलोसिटी की डायरेक्शन में लग रहा है, अगर फोर्स और वेलोसिटी की डायरेक्शन हमेशा सेम है या फिर फोर्स और वेलोसिटी की डायरेक्शन हमेशा अपोजिट है, बहुत काम की बातें बता रहा हूं आपको। अगर कभी किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन में लगे या वेलोसिटी के हमेशा अपोजिट लगे, मतलब उसी लाइन में लगे, बॉडी इधर जा रही है फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लग रहा है, बॉडी इधर जा रही है फोर्स उसके अपोजिट लग रहा है, तो ध्यान दीजिए जो ऑब्जेक्ट है उसका जो motion होगा वो लीनियर motion होगा, वो रेखिक गति होगी, it will move in a straight line. ध्यान दीजिएगा, मैं तीन तरह के पाथ आपको बता रहा हूं। When force on an object is acting always either in the direction of velocity or in the opposite direction of velocity, then the path will be linear, ठीक है, जैसा कि मोस्टली होता है। दूसरा केस, अगर फोर्स जो है, जो उसकी डायरेक्शन है, उसका जो डायरेक्शन है बच्चों, अगर direction of force is independent of velocity, अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन और फोर्स की डायरेक्शन, इन दोनों की जो डायरेक्शन है ये दोनों एक दूसरे पे इंडिपेंडेंट हैं, बिल्कुल डिपेंड नहीं करते, ये एक दूसरे पर बिल्कुल डिपेंड नहीं करते, इंडिपेंडेंट है। जैसे आपने देखा ऑब्जेक्ट कभी ऐसे जा रहा था, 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 है ना। लेकिन हर बार फोर्स कहाँ लग रहा था? फोर्स नीचे लग रहा था। फोर्स बोलता भाड़ में जाए ऑब्जेक्ट, वो कहीं पर भी जाए, मेरे को उससे मतलब नहीं है, मैं तो नीचे ही लगूंगा। So when velocity direction and force direction are independent, जैसा कि यहाँ पर होता है, सो पाथ जो होता है बच्चों वो पैराबोलिकल होता है, वो परवलयाकार होता है, ध्यान रखना आपको, ठीक है। और तीसरी बात, अगर फोर्स और वेलोसिटी दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, अगर फोर्स और वेलोसिटी दोनों हमेशा म्यूचुअली परपेंडिकुलर है कि ऑब्जेक्ट जिधर जाएगा ना फोर्स उसके परपेंडिकुलर लगेगा। अगर ऑब्जेक्ट इधर जा रहा है तो फोर्स ऐसा लगेगा, अगर ऑब्जेक्ट इधर जा रहा है तो फोर्स उसके परपेंडिकुलर लगेगा। If force and velocity they are always mutually perpendicular, तो ध्यान दीजिए जो पाथ होगा वो सर्कुलर होगा, उसका जो ऑब्जेक्ट का जो पाथ होगा वो कैसा होगा, सर्कुलर पाथ होगा, वो वृत्ताकार गति करेगा, ठीक है। सो अगर फोर्स वेलोसिटी की डायरेक्शन में है या वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में है तो पाथ लीनियर, अगर फोर्स और वेलोसिटी की डायरेक्शन एक दूसरे से पूरी तरह से इंडिपेंडेंट है तो जो पाथ है वो पैराबोलिकल होगा, और अगर फोर्स, अ, और वेलोसिटी दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं तो जो पाथ होगा बच्चों वो सर्कुलर होगा। अच्छा, ये जो फार्मूले हम लोगों ने डिराइव करे, हम इसमें एक काम और कर सकते हैं। देखिए, आपने जो है हाइट का फार्मूला लिखा, आपने टाइम का फार्मूला लिखा, ठीक है। अब यदि एग्जांपल के तौर पे यदि मैं ऑब्जेक्ट को वर्टिकली अपवर्ड फेंकूं, बिल्कुल अपवर्ड के अपवर्ड फेंकूं, अगर मैं ऑब्जेक्ट को, कोई भी जो बॉल थी मेरी, यदि मैं उसको बिल्कुल वर्टिकल अपवर्ड फेंकता हूँ तो उस केस में क्या होगा बच्चों, उस केस में जो थीटा होगा वो कितना होगा, हॉरिजॉन्टल के साथ में बनने वाला जो थीटा होगा बच्चों वो होगा 90 डिग्री, है ना। इस केस में वर्टिकल के साथ में बनने वाला जो एंगल होगा वो होगा 90 डिग्री, और अगर वर्टिकल के साथ में बनने वाला एंगल 90 डिग्री है, यदि वर्टिकल के साथ में बनने वाला एंगल 90 डिग्री है तो उस केस में हाइट क्या आ जाएगी, देखिए हाइट आ जाएगी यू स्क्वायर साइन स्क्वायर 90, है ना, u square sine square 90। भाई theta is the angle made with the horizontal. अब थीटा जो है वो 90 डिग्री हो गया, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा u square sine square 90 upon two g, और साइन 90 की वैल्यू आप जानते हैं कितनी होती है, 1 होती है। साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, तो मैक्सिमम हाइट जो आएगी बच्चों वो कितनी आ जाएगी, मैक्सिमम हाइट आ जाएगी u square upon two g. Maximum height जो आ जाएगी बच्चों वो कितनी आ जाएगी, u square upon two g. और आपको ध्यान हो जो आप लोगों ने वन डी motion के टाइम पर देखा था कि अगर हमने किसी ऑब्जेक्ट को you velocity से ऊपर फेंका तो कितनी मैक्सिमम हाइट तक जाती थी, u square upon two g, exactly वही आई। एक बात। दूसरी बात, यदि आप टाइम देखें, टाइम ऑफ फ्लाइट देखें तो वो कितना आएगा, two u sine ninety, two u sine ninety upon g, और two u sine ninety upon g और साइन नाइन्टी की वैल्यू वन, तो देखिए जो टाइम ऑफ फ्लाइट आया वो इतना आ गया। बिल्कुल यही कि यही फार्मूला हम लोगों ने वन डी motion के समय, वर्टिकल, अ, motion के समय भी हम लोगों ने देखे थे, motion अंडर द ग्रेविटी के तहत, ठीक है। तो आपने देखा था कि अगर ऑब्जेक्ट को आपने ऊपर you velocity से फेंका तो मैक्सिमम कितनी हाइट तक जाता है, इतनी हाइट तक, उसका टाइम ऑफ फ्लाइट क्या आता है ये, ठीक है। सो projectile motion के जो फार्मूले हैं, अगर मैं उस पर थीटा बराबर 90 डिग्री रख देता हूं तो मेरे पास में एग्जैक्टली वही केस बन जाएंगे जो हम वन डी motion के टाइम पर एग्जैक्टली पढ़ चुके हैं। और वहाँ रेंज तो होती नहीं थी वैसे भी, आपको ध्यान हो तो रेंज तो क्या, अगर आप ऑब्जेक्ट को फेंकते थे तो रेंज कितनी, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जीरो आती थी। और यहाँ पर भी आप रख कर देख सकते हैं, यदि मैं थीटा की जगह पर 90 डिग्री रख दूँ तो देखिए ये यू स्क्वायर साइन और two into ninety, two into theta है ना, देखिए ये क्या है, two into theta upon g, और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यू स्क्वायर और sine one eighty degree, sine one eighty degree की वैल्यू आपको नहीं पता होगी संभवतः, साइन वन एटी की वैल्यू होती है बच्चों जीरो, साइन वन एटी की वैल्यू होती है जीरो। सो इस बेसिस पर रेंज कितनी आएगी, जीरो, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जीरो आनी है, क्योंकि जहां से आपने फेंका था अगर बॉडी वापस से वहीं के वहीं आ रही है, जहां पर से आपने ऑब्जेक्ट को फेंका अगर बॉडी वापस से वहीं के वहीं आ रही है, सो नेचुरल बात है जो हॉरिजॉन्टल रेंज आएगी वो जीरो आएगी। तो देख सकते हैं इस केस में हॉरिजॉन्टल रेंज जीरो है, इस केस में जो मैक्सिमम हाइट है वो ये आई जो कि वन डी motion के समय होती थी, और टाइम ऑफ फ्लाइट ये होगा, ठीक है। एक बात, दूसरी बात मैं आपको बता दूं, देखिए एज सच तो हम लोगों ने जो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी डिराइव कर ली है वो ये कर ली है, ठीक है, लेकिन बहुत सी बुक्स में आप देखेंगे जो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी है उसको लिखने का एक दूसरा तरीका भी होता है, और मैं उस तरीके से आपको अवगत करा रहा हूँ। और एज सच अगर कई बार न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से वो जो सेकंड मेथड है वो काफ़ी ज़्यादा कामगार साबित होती है। जैसे देखिए अभी y इक्वल्स टू कितना था, एक्स टेन थीटा, चलिए साहब माइनस माइनस कितना, ये g x square upon two, okay, और ये you square, और ये जो कॉस स्क्वायर थीटा है इसमें मैं थोड़ा सा हल्का सा फेरबदल कर रहा हूँ। इसमें मैं क्या करता हूँ, साइन थीटा से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। साइन थीटा से मल्टीप्लाई करता हूँ तो साइन थीटा से डिवाइड करना पड़ेगा। देखिए मैंने कुल मिलाकर क्या करा मैं आपको बताता हूँ, आपको देखकर समझ में आ जाएगा। सिंपली हमने ये करा कि जो कॉस स्क्वायर थीटा था उसको cos theta into cos theta लिख दूँ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना भाई। देखिए ये एक्स टेन थीटा तो एज इट इज, और रही बात जी एक्स स्क्वायर तो वो भी as it is, upon two u square तो वो भी एज इट इज। अभी यहाँ पर क्या कर रहे हैं आप, आप जो है बच्चों इसको कॉस थीटा साइन थीटा, भाई ये कॉस स्क्वायर जो थीटा था उसे कॉस स्क्वायर थीटा को cos theta into cos theta लिख दिया, साइन थीटा से डिनोमिनेटर में साइन थीटा से न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर दिया, और साथ में एक और काम करते हैं, यहाँ पर हम लोग जी से मल्टीप्लाई कर, जी से डिवाइड कर देते हैं। तो अगर जी से यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं तो जी से लाजमी है मुझे यहाँ पर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। भाई मैंने डिनोमिनेटर में जी से मल्टीप्लाई और जी से डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, देखिए ये हो जाएगा x tan theta, x tan theta minus minus, अभी क्या हो जाएगा बच्चों, यदि आप देखें तो ये वाले जी से ये वाला जी कैंसिल हो गया, करेक्ट। देखिए ये जी से ये जी कैंसिल हो गया, आपने क्या करा, साइन थीटा से डिवाइड, साइन थीटा से मल्टीप्लाई, जी से मल्टीप्लाई, जी से डिवाइड, यही किया, ठीक है। और ये हो गया बच्चों कितना, एक्स स्क्वायर। और यहाँ पर आप जरा ध्यान दीजिए, so this sine theta upon cos theta will come as tan theta, है ना, sine theta upon cos theta हो जाएगा टेन थीटा, और अपॉन में यदि हम देखें तो ये two u square sine theta cos theta, two u square cos theta sine theta over g जो होता है बच्चों वो आपको ध्यान हो, वो होती है हॉरिजॉन्टल रेंज, वो हॉरिजॉन्टल रेंज होती है, ठीक है। और इन दोनों में से यदि हम देखें तो इन दोनों में से मैं एक्स टेन थीटा कॉमन निकाल सकता हूँ। इन दोनों में से यदि मैं एक्स टेन थीटा कॉमन निकाल देता हूँ तो यहाँ पर तो बचेगा कितना बच्चों, वन, और यहाँ से एक्स टेन थीटा कॉमन निकल जाएगा तो बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा r. So this is the formula for horizontal, sorry y के लिए, है ना। ये देखिए ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी की एक दूसरी तरीका आ गया, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। भाई हम ये वहाँ पर भी डिराइव कर सकते थे जब हमने किया, लेकिन जब जिस समय हमने ये डिराइव किया था उस समय हमें हॉरिजॉन्टल रेंज नहीं पता थी, उस समय हॉरिजॉन्टल रेंज हमको नहीं पता थी एग्जैक्टली क्या है, इसलिए मैं उस, उस फॉर्म में वहाँ पर एक्सप्रेस नहीं कर पाया। लेकिन अब हम कर सकते हैं क्योंकि अब हम रेंज के बारे में बाकायदा पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो देखिए मैं फिर बता रहा हूँ, ये x tan theta g x square और ये टू you square, मैंने कॉस स्क्वायर थीटा को cos theta into cos theta लिखा, साइन थीटा से डिवाइड, साइन थीटा से मल्टीप्लाई, जी से डिवाइड, जी से मल्टीप्लाई, और two u square sine theta cos theta upon g होती है रेंज, और ये एक्स टेन थीटा कॉमन निकल कर आ जाएगा तो बचेगा one minus x by r. तो ये इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी को लिखने का एक दूसरा तरीका है, इससे भी आपको अपनी कॉपी में नोटिस करना चाहिए, क्योंकि जो कई बार न्यूमेरिकल्स आप देखेंगे projectile motion पर, जो इस पर्टिकुलर इक्वेशन पर अगर हम इस पर्टिकुलर इक्वेशन को लेकर चलें तो न्यूमेरिकल को सॉल्व करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है।